इस घर में भी एकी बेटा है? उसकी एक बहन भी है, तुलसी अगर किसी आंगन में हर तरह के पौधे हो लेकिन तुलसी का पौधा ना हो तो उसे आंगन नहीं कहते जबकि केवल एक तुलसी का पौधा है किसी खाली जगह को आंगन में बदल सकता है ठीक उसी तरह इस खर को भी आंगन कहा जा सकता है क्योंकि मैं जो यहां रहती हूँ और मेरा नाम है तुलसी, समझ गई समझ गई दीदी भाई बेहन की बिल्कुल पर्फेक्ट जुड़ी है मेरी खुशे के लिए हर बात मानोगी मैं क्यों नहीं मानोगी क्या मैं एडी हूँ तुम्हारी हर बात मानने के लिए अगर कोई भाई धंकी लगेगे तभी मानोगी मेरी बहू ने तुलसी की शादी के लिए दो लड़के देख रखे है चाए पी के हो या सी के हो दोनों में से किसी के साथ भी तुलसी की शादी हो जाए बस तुमने वो गाना सुना है, चंधा है तु? पूजा के बाद सब छोड़ने के लिए क्या रहा है ठीक है, अपने भतीजे से आपने बात की सबसे पहले अजे को फोन करो आ जाए आ बोलिये चाजा जी आ कर मिल मुझसे कौन है वो अंकल? नहीं मिल वाला? चाचा, एक बात कहूँ मिल मालिक को हर एक चीज अच्छे से मालूम होनी चाहिए जिससे किसी काम में कोई परिशानी नहीं हो और आपके अंदर सब गुण है पर इतना काफी नहीं है चाचा जी तु कहना क्या चाता है? चलिए, मैं समझाता हूँ ये ले पैसे, जा आशका आई लोग, बस बस एक मिनिट के लिए रुको ये सिर्फ एक बार की पार्टी नहीं है अब हम इसे हर मैने धुमदाम से करेंगे अब तुमारा खास ख्यार रखेंगे हमारे चाचा जी इसके पहले तो कभी पार्टी नहीं दी जैसे पता चला कि हम लोग नौकरी छोड़के जा रहे हैं अकल ठीकाने आ गई जो भी वह अच्छा हुआ क्या करें पापा से पूछ कुछ चाहिए बाला जी सब ठीक ना इसके माबाब 15 सालों से बात नहीं करते हैं उन्हें तो समझाते नहीं है और यहां आया हमें समझाने अरे सब्सक्राइब सुनो आप सब लोग खूब मस्ती करो पर रात को दारूपी के गाड़ी मत चलाना सब यहीं सोजाओ शुब चले जाना आजाए सब के लिए इंतिसाम करें चल रहे है वहाम हिए पगवांच लिए क्या हो गया कि अरे अरे इस्ता नाश आय तुम लोगों का नालाय ज़्व पे लुभा मेरे कहने चुडा है तुम लोग ओना ये क्या हो गया सुबहए सुबही इतना चिलां क्यो रही हो क्या हुआ एक किलो सुना, सारा कैश इन बेवडों ने चुडा लिया, जा देखे ना, किसे के यहाँ पार्टी काइडे के बाद तुम लोग यही करते हो, है आजाए, कोई भी यहाँ से जाने न पाए, दर्वाजा बंद करो, और पुलिस को बलाओ, साव जी यह क्या है, है चुपरे, र ऐसे आपको लगता है चाचा जी, जिसने चोरी की है, वो काम करने के लिए रुका रहेगा, एक हफते या एक साल, वो खुद छोड़ देगा, और जो नौकरी छोड़ कर गया, समझो चोरी उसी ने की, इसके बाद हम उसे चोड़ेंगे नहीं, जाओ खाना खाओ, तुम लो तीजोरी वैसे हम लोगों नहीं चुराई थी, सारा कैश और सोना आपके पूजा रूम के अंदर रखवा दिया है, चेक कर लीजे, चाचा, क्या आपको लगता है कि आप कोई नौकरी छोड़ कर जाएगा, चाचा जी, आपके हिजद पर दाग नहीं लगने दूँगा, आ भास देखते जाओ। अच्छा तुलसी को साप ने काट लिया है। क्या तुलसी ने साप को काटा। जिस साप ने काटा था वो जरीला था क्या। प्राइवेट हॉस्पिटल में मज जही हो। बाबा ही उसे ठीक कर पाएंगे। ए गुड्डू, ये कौनसे साप कह दें। ये कोबरा का खोल है भाई। तनिक सांथ हो जाव भीता। कौनसे साप ने काटा देखा नहीं। पता नहीं भॉआ भाई पता लगा रहे। बाबा, वो कौनसा साप था ये तो पता नहीं। लेकिन हमें कोबरा के केचल मिली है। अरे चुप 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 कोबले के काटे का निसान ऐसा तो नहीं होता, ऐसा लग रहा है जैसे कोई बिना जहर बाला पानी का साब्ता अगर मेरी बेटी को चीटी ने भी काटा हो तो भी लोग आएंगे अगर आप सब को यहां पर किसने बुलाया यह मैंने सब को बुलाया पचिस जन को फोन किया और सब काम छोड़के आगे मच्छर थोड़ी करते हैं तो बहुत दर्द हो रहा है कि वाइन शॉप बंद करने का कोट ओडर हमाई इतना दिन के लॉकडाउन के बाद तो शॉप खुली थी अब मुझे तो भाई क्या हो गया है रजेश के पूर खना की नमस्ते सिद्धा मुद इनके दुकान के पिछवाडे में ही सुबेश 6 बजे दारू मिलती है जवाब में हमने क्या बोला था कि हम लोग तो रात के 10 बजे ही अपनी वाइन शॉप और बार बंद कर देते हैं अब इसके पल्ट में वो क्या बोलता है कि रात के 10 बजे के बाद ही हमारे धंदे में अ उस बंदे को बंपर ओफर में फ्रीजी, टीवी, ग्राइंडर, गिलास, चमज, कटोरी जैसी चीजे मिलेंगी और तो और उसने हमारे इस सारे बंपर ओफर के उपर फिल्म मनाई और जजज साब के सामने पेश कर दी और उपर से कमा लिए बंदे ने अपना नाम भी लिख मैं यह वाइन शॉप को सिर्फ पैसे कमाने के लिए नहीं चलाता हूँ, अरे शहर में वाइन शॉप होना शान की बात होती है, इस बार से मेरे भतीजे की रोजी रोटी चलती है, किसी बार को चलाना, धेर सारे जानवर पालना, मैरीज हॉल का मालिक बनना, यह सब अमीर आ और तुलसी की दोश पूजा अभी तक नहीं हुई, इसलिए यह सब हो रहा है, हमें इसका उपाये जल्दी करना होगा, बहू, हम सारी रस्म जल्दी पूरी कर लेते हैं, पर जरूरी बात यह है, दोश पूजा में कौन आएगा, जो अपने होंगे आएंगे, जो नहीं हों चुप लालची, तुचुप कर, अरे जुनियर पंडे, कब तक अपनी मा का बना हुआ खाना खायेगा, बिर्यानी ठूसने के लिए तयार होजा, सिर्फ बिर्यानी, फिर क्या, पेटिशन के वज़े से कोट ने ठेका बन करने का ओडर दे दिया है, अरे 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 तुमने क अरे तुमने के बारे में उनी से तो पूछना था, हाँ जी, क्या करने की सोच रहो तुम, चाचा जी, उन्हें पता तो होना चाहिए कि डर क्या होता है, वो सब अपने रिश्यदारों में ही आते है, बहुत बड़ा लपड़ा हो जाएगा, इसलिए कोई भी उल्टी सी वि समझाते हैं, फिर देखते हैं क्या करना है, वो तो भड़ा क्या होगा, अरे विर्ची लगती होगी होगी है, बिल्कुल कम नहीं है, वो सुन, सीपियार का तेल है क्या, नहीं हमारे पास के बार तुल सी ब्रैंड का है, सीपियार बोला तो कोई भी घटिया नाम ले रहा है अरे क्या गलत कह दिया भाई ने, अगर वो तुम्हारी खुद की बेटी होती, तो हम हर रस्म धूमधाम से मनाते अप आओगे या नहीं? ठीक है, ठीक है, तुम्हारी माने सबसे पहले अपने भाईयों से सला ली, उसके बाद मेरे पास आयो, बिटवा ये बताओ, तुमने सबसे पहले सला हम से क्यों नहीं ली? आपको खलत फैम ही हो रही है ताओजी, मैं सबसे पहले आपके पास या आया था, पर आप ही घर पर नहीं थे माल लिया, तुम अपने बाप के रास्ते पर जा रहे हो? वो सही रास्ते पर जा रहा है, आप अपना रास्ता लापो लेकिन तुमारे मामा सहरे मेनी में आ रहे है की नहीं? आ रहे है ना? आ रहे है ताओजी बहुत बढ़िया है हाँ, लेकिन रसम में हिस्सा नहीं लूँगा अजी, ये कैसी बात कह दी आप में? आपके पती को पैसो की पढ़ी है, रिष्टे की नहीं? चुप रहो ना, बोलो तुम भी चुप रहो ताओजी के बिना कोई भी रसम कैसे हो पाएगी भाई? ये नहीं आएंगे तो रसम और भी बढ़ी होगी क्या कह रहे हो? मैं मेरेज हाल में बैठा हूँ, आप कुछ बात करनी है और कोई होता, तो भीच रास्ते में उसकी धोती निकालकर पिटा ही कर देता अजय, शांत रहना, बात कर रहे हैं आप उनलोग, रास्ता निकलेगा जब तुम सरपंच थे, तब तुमारी मदद से उस सरकारी जमीन पर कबजा किया था पुराना रिष्टा है हमारा, इसलिए तुम से कह रहा हूँ, अपने बेटे को ज़रा समझाओ मेरा बेटा तो बहुत शरीफ है, कडबड उसके चचेरे भाई में है, बात करता हूँ तुम्हें पता है, मैं तो सब को कहती हूँ कि मेरी बेटी के लिए दो लड़कों के रिष्टे तैयार है और वो तो पूजा में भी शामिल नहीं होना चाहते वो सब शामिल भी होंगे और उसमें से तुलसी से शादी भी करेगा मैं हूँ ना, कच्चा खिलाडी थोड़ी हूँ अरे एक बार मैदान में उत्रा, तो सब को चित करके निकलूँगा चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, अपने पिता से उपर नहीं जा पाओगे आया बड़ा आजकल लोगों की आदत हो गई यह बाप बेटे की तुलना करने की हाँ मुझे भी यह बाद अच्छे नहीं लगती पापा अरे अहां जा रहे हाँ भाई जा रहा है तो थोड़ा संभाल के हाँ क्यों इस बार तुम मेरे साथ नहीं चल रहे अरे मां का सभाइब पिताजी ने जो कुछ किया शायद वो गलत था पर हमारी बेहन की खातिर आपका रसम्याना बहुत स़रूरी है आपको तो पताई है कि मा कितनी खुश होगी अगर उनके सारे भाई और भाजी इस फंक्शन में आए उनके लिए अपनी जिन्देगी का सबसे खुशी का पल होगा अब आपकी तिरफ से देने वाले सारे गिफ्ट्स ले लिए हैं आपको खुश नहीं देना है बस उस दिन आप शामिल हो जाईए और अपना आशिरवाद दे दीजिए महाँ चलते हैं ना पिताजी वैसे भी बुवा के लिए हम लोगों का इतना तो हग बनता ही है न और इस मकान को वाकई में घर हमारी तुलसी नहीं तो बनाया है तुम्हारा खरीदा हुआ सामान मैं उसे बहुत प्यार से दे दूँगा तुम्हारी माँ सोचती है मेरा कोई एक बेटा तुलसी से शादी करेगा जो कभी नहीं हो सकता तयार हो तो बोलो तभी मैं आऊँगा मैं जानता हूँ आप तुलसी को अपने घर की बहु नहीं बनाना चाहते है मैंने तो कब से उसके लिए लड़के देखना भी शुरू कर दिया क्यों भाई हमारे अंदर क्या कमी है क्या बोल रहे हो पीके जीके को उससे भी अच्छी लड़की मिलनी चाहिए देखो किसमत में क्या लिखा है इनकी किसमत में चल चुटकू यहीं रहने का इराथ आगया चाचा चल लए चलो मिझे घर देखा कि अरे बस आखरी जगा है उसके बाद घरी चलेंगे यह लोग कलेक्टर बनने वाली लड़की से घर के काम करवा रहे है अरे कहा जा रहे हो हेलो फ्रेंट कैसे हो तुम अरे कलेक्टर साहिबा आप कब लोटी बस कली आने वाले कली यह जाने वाला आ तो गई ना आई तो मुझे मिली क्यों नहीं आप पेटा जब बड़े बात करते हैं तो बीच में नहीं बोलते है तामा जी मतला मामा जी मामी जी नमस्ते आओ बेटा वो सारा समान तुलसी के रसम का है सब कुछ मैंने खरीद लिया बड़े मामा आरे हैं अगर आप भी मनझे तो चार चान लग जाते चोटे मामा बहिया तयार हो गए आपकी बेहन और तुलसी ने बहुत किया है उनके लि मामी जी मामा जी की खाजी बहुत बढ़ दी जा रही है या तो इन्हें काड़ा दो या कॉरेंटीन कर दो खाना तू खाकी जा अमीशा कि तुरह बासी खाना दूगी क्या ए चुपकर बेटा जी माम जी सोचो जब मेरी बेटी चंद्रिका हमारे गाउं के अंदर लाल बत् हमारे खानदान के लिए शान की बात होगी मामा जी याद रहे इसकी पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो अब मामा जी जिसकी किसमत में जो लिखा होगा वो तो हो गाई ऐसा सोच उसकी किसमत में सब कुछ है नहीं सोचा तो तू चुपकर जब देखो बोलता रहता है निकल यहा यह है यह यह थे आपने बुलाया क्या तू सबके सबको क्यों बुला कर ले आया बाद में बुलाने से अच्छा है कि समाज सिवा के नाम पर बड़े बड़ों से पंगा लेना है तुझे हां ऐसी बात नहीं है स्कूल के बच्चों और काफी सारी ओरतों को वाइन शॉप के बासी और बकवास अरे बास करो ना तुम तो कुछ मत बोलो सुनो दारू पीकर बोतल कहीं पर भी फैंक देते हैं वही पैरों में घुज जाते हैं उसकी वज़ा से बहुत से लोगों को तकलीफ हो रही थी ताउजी दमाज जी सब लोगों से पंगा मतलो घर में दिया जला है और अगर ये पॉलिटिक्स में जाना भी चाहे तो कोई बुरी बात नहीं है वैसे भी वहाँ अच्छे लोगों का आकाल बड़ा हुआ है ताउजी वाँ चाचो क्या बात कही है अरे चुप रहूना जादे जी इसमें बहुत खत्रा है उन्होंने अपनी शादी का पर दारू का ठेका पैसे कमाने के लिए नहीं शान दिखाने के लिए रखा है अगर हमारे भाई लोग इन चीज़ों को सही मानते हैं तो इसमें दिक्कत ही क्या है बलकि हमें तु इन पर गर्व होना चाहिए ताउजी तुलसी तु यहां क्यूं आई है ए तुलसी तू अब अपना ही घर देख लो एक पेवड़े से कितनी परिशान हूं तो यह सब सही हुआ ना भाईया और आपके रहते इन्हें कौन चू सकता है एक बात काट बांद लो अगर इन्हें कुछ हुआ तो मुझे आकर कुछ मत कहना ठीक है अगर उन लोगों को कुछ होता है तो आप भी हमको कुछ कुछ मत कहिएगा गुंडों को मारोगे चलते हैं हम सबको भेज़ देज़े खाने के तयारी करवानी है अधियाट फंक्शन के दौरान जरा संभल कर रहना कि वह तो मामाजी है कि आपका भी ज्वागे अच्छे से आरती उतार पैसे मिलेंगे अच्छे से लगा ना जम्या नियुक्त्य कश़ पूरी कर लो शांगे सागे थे मेरी रस्मलाई तुम मेरी ही हो किसी और के हाथ दो जाने नहीं दूगा नमस्ते नमस्ते विश्राओ बेटा सुगा बेटा झाल बेटा विश्राओ विश्राओे विश्राओ लो ए्राओ़ साघसलिव कासि वबना य्ग विश्राओ नहीं य्श्राओड प्रूदा अब ठीक चाक चल रहा है ना हाँ बहुत खुशो तुमने गौर किया तो अंदर नहीं आया और ना ही उसने खाना खाया ऐसा क्या वो तो ऐसे ही चले गए भाईया क्यों बुश्से में है अरे वा तुम सबकी अच्छी खासी कमाई हो गई है ज़र एक बात बताओ तुमने चं किया पहनाता बस बहुत होगे भाईट ज्यादा नुटकी मत करो मैं सब समझति यूं सबसे ताकतुरद निश्वार्थ प्यार क्या निश्वार्थ प्यार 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 ए कि सब कर वञ़्ना बैंक गड़ओंगा इसका मतलब यह होता है कि वो मिरी तिरफ देखे ना प्यार के नेटवर्क से महबबत के आउड़ूइन चलती रहेगी यह मेरा लवजी कनेक्शन है पता है जब मैं आगबंद करता हूं तो उसका तो उसके प्यार में पढ़े के सिगे भाई याद है जब वो पढ़ाई करने के लिए शैर चली गई थी तब उसकी बहुत याद आ प्यार में यहां तक कि पैखाने में उसकी याद आने लगी सोचता हूं जब बिना बात की इतना प्यार हो गया अगर बात कर लेता तो क्या करते यह आइडिया भी बुरा नहीं है यह कुछ ज्यादा ही नहीं हो रहाए सुनना यह राज अपने पीछ में रखना किसी को बता है कि मेरा बस एक ही गोल है मुझे बनना है डिस्ट्रिक कलेक्टर एक बार मैं कलेक्टर बन गई ना तो पूरा गाउं जीप में घूमूंगी छोड़ो अब इस बात को पता है वो मुझसे क्या कहता है कि वो तुमसे नीज स्वार्थ प्यार करता है और पता नहीं क्या इतन चाय में डाल कर पीने से डाइबेटीज और कैंसर जैसी बिमारी अब बिलकुल नहीं होती है ओफ ओ कितनी बार सुना है इसके बारे में बाहर का खाना अच्छा नहीं होता इसलिए हमें घर पे बना कर ही खाना खाना चाहिए फ्राइट खाना नहीं खाना चाहिए उबली च खाया उसके बाद उसमें एलेवरा और कोकनेट वोयल में लाकर तुम्हें बालों में लगाने के लिए कहां यह सब उसने क्यों किया, ताकि तुम्हारे बाल लंबे और मस्बूत हो जाए, तब तो तुम्हेरे भाई से बहुत हुश थी, और तुम्हें तो कुछ भी आद नही कि शहर की छोरी हां मैं भूल गई थी ना जाने देना पहले तो यह है यह यह फाल्तो के नाटक करना बंद करते पूरी नोटंकी हो गई है चुम बेटा चंदा मांगने आए हो अब बाबा अलब वही लेने आए चंदा जमा हो रहा है अच्छा अच्छी ने कितना दिया उन्ह में टेल के भी स्पांसर कर देना ठीक है घर के लिए मंदिर के लिए सिर्फ मंदिर के लिए अच्छा और घोड़े के खिलोने का चड़ावा दूंगा अपनी बेहन के नाम पे अच्छी बात है मेरे नाम पे क्यों ताकि तुम्हारी शादी जल्द से जल्द हो जाए एक हज भाई साब आपके बतीजे ने तो दस हजार दिये हैं दस हजार वो एक ओयल फेक्टरी का मालिक है वो कुछ भी दे सकता है बिल्कुल सही कहा बिल्कुल अपने बाप पर गया है मेरे बाप के पास उससे भी ज्यादा पैसा है उनसे 25 के ले लो ठीक है पांडे साब इतने पै अरुन भाई से आप एक रुपए आगे निगल गए हाँ है टी जी सासू जी माहोल तो देखो देख लिया पाठी तो बनता है ना मा कसम गदे की बेटी के साथ चादी की होती तो अच्छा था जुब जुब जी हो मेरी भी उमर लग जाए तुम्हें कबर में लटक रहे हो आपकी उमर ठेंगा लगी कि दामा जी क्यों आदत बिगाड रहे हो उनको उपर जाना ही है तो कब तक रोग सकता हूं कुछ भी वझ ने तुमसे कुछ कहा उसने कुछ नहीं कहा मुझे तो अभी पता चल रहा है तुम में कितना चंदा दिया अगवान को चंदा मैं दिल छोल के चंड़ाता हूं पूरे पांचसुएक लिए हैं पांचसू एक। क्या EB साब मैंने आपके नाम पे 501 लिखा था लेकिन आपके यह से एक खुटी कौड़ी तक नी आई पेमेंट कर दीजिए ना मुझे भी उसी टाइम पे लेना चाहिए था आगे देखो पीछे देखो अपर देखो नीचे देखो आप सबस्क्राइब बात करनी है बोल भाई वो कुमारन का बेडा यह नहीं है उसका ही है तुल जी के लिए कैसा रहेगा सिके पीके का क्या होगा जो कब से लाइन में खड़ें नहीं मैं सोच रहा था बैक अप में लड़के देखके रहूं है एक और रखके बागी पैक अप कर आई चुटकू अवो यूँ प्यार ना मिलने के बाद यह उससे प्यार करते रहते हैं इससे कहते हैं इस्वार्त प्यार और बाता मचली भी तरा मूक्यों बनाती है तूम्सी हाइ आउय कैसी हो मैं अची हूँ ठीक हो रहा है भाई दो चंत्री का तो क्या करूँ उसका उसके पास जानसा ता सुनक्वत्व मेरा ठेसमें सब्सक्वां रजेश कपूर खनागी नमस्ते नई दिक्त ये है ये खेती बाड़ी की जिमीन है और इसे कमर्शल प्रॉपटी बना के आप इसे नहीं बेश सकते इस पे उसने स्टे ओडर ले लिया है ओ जी आप मुझे ऐसे मत पूरो उसने जो पांच पटिशन डाली सी ना उनमें से ये ये एक थी और लगे आ था पिसमें भी ले बेटे गए और आपकी किसमत इतनी माड़ी कि जज साब ने इसमें भी स्टे ओडर दे दिया इस पे हमारी दलील ये थी कि पिछले दस सालों से इस जमीन में अनाज का एक दाना भी नहीं बोया गया इस पे उनके वकील ने मुझे मैं अपने दिमागे कोड़े दुड़ांगा और उसी कोड़े पर बैटकर हम लोगा हाई कोड़ पहुंच जाएंगे की केंदे तुसी अब मैं तुझे एक सला दू दो मुह बांद राक फेर तो आप गई अंदर मेरा कोई बिसनेस नहीं कर सकते क्योंकि खरीदार को सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है ना जजर को मागे देख ले अपने आप सब ठीक ही तो है बागी रोब हो अन पर उसे हमें आप पे बरोशा है तो तो तुम्हारा कांड पक्का है जल्दी रोड़ते आओगे अरे मा कसम भाई ये सारी भीड़ी कठा करके चंदा मंगने आए गया हमसे जमीन को बेचने से रोकनी के लिए किस ने केस फाइल किया हाँ मेरे पापा ने पेपर दिया और मैंने लिखा क्या करेगा वे तड़ेल अरे मरवाई है वो जमीन हमारी है जमीन को बिकवाने और ठेका बंद कराने वाले तुम कौन होते हो मैंने बड़ी मुश्किल से रोज के 125 उपे बचा कर वो जमीन खरी दी थी ये केस क्यूं डाला त अब तेरा जल्वा दिखाने का टाइम आ गया है तो बेटा हम बिना ठिकेट के मस्त फाइटिंग वाला शो देखेंगे तुरो जा चाचू अरे माइक दे माइक दे भाई ए मेरे साब मजाग ने करा है मारो माइक चेक वन टू फॉर वन टू फॉर हाँ तो बंदिर का फेस्टिवल खत्म होते ही हम आपके लिए लेकर आए हैं संदे स्पेशल शो तो ये शो देखने के लिए भीट जमाना करें साइट पे खड़े रहें और मज़े से देखें और मज़े से देखें और मज़े से देखें आजा आजा मार खाजा खाजा इसी के साथ जिंगुर को उठाके पढ़किया और ये पीट पे लात मादी है ये गुंडे वा कई लातों के भूत है इन्हें लातों से नहीं बुक्तों से समझाना पड़ेगा तो थाईयों और पहलों हमारे साथ मुक्री साथ आपके लडाई साइड में करो ना आने जाने वालें को रास्ता दो अरे आप जाये रास्ता खुला है आरे गुंडे जड़े हुए बंसे के माफिक बिखर रहे हैं ये लडाई देखने में लग राए कि अब इसका दी एंड आने वाला है तुम पैसा ना भी कमाओ तो भी चलेगा लेकिन तुम्हारी याद बहुत आती है जल्दी आओ ना छोट्टी के लिए अर्जी दे दिये जल्दी आ जाओंगा डिलिवरी के वक्त तुम मेरे साथ में ही रहना बेटा तु कैसा है अरे क्या हो गया हम सब गाड़ी से आ रहे थे गाड़ी का एक्सिडेंट हो गया और बहुत चोट लग गई जाओ वो मालिस वाला तेल लेकर आ रहा है एक एकर आ जाओ अरे कुछ नहीं इनकी वैन पलड़ गई जिसकी वजह तो गिरने का घाव नहीं ल यह मेरा पोता और शिश्य भी है आप लोग बैठ यहां चोटू आजाओ दादा इसे ने हमें पीटा है पहले ही लोग बोलते हैं कि तो मेरे पास मरीज भेजते रहते हो अब इसके लिए पिटाई करने की क्या ज़रूरत है कब सुधर होगे बैड़ो सब चलो बैड़ो लो अब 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 अपना हाथ उठागे इसा लग रहा भाइक पर बैटके फोन पर बात कर रहा इसको कैसे प्राइब आप निकल अब गूर किया रहा है चलो गहार। कि शादी किसी और से हो रही तुलसी से नहीं विष्टों की आजकल अहमियत ही नहीं यह सारे मामा दो कंस निकले पता नहीं मांचा कहेगी हमने उस पर विश्वास किया पर हमें थोड़ी पता था वह पुलिस वाला हमें ऐसे धोका देगा मैं तो कहता हूं अच्छा हो अपनी तुलसी इस ठुले से बज गई कैसे अरे एक नमर का काटून है सोचिए जब घर पे आएगा तो आपसे बात कैसे करेगा हांटी कैसे हो तुम लग साब साले साब और बापने भूत ने अभी उसकी हसी सुनके डर जाए तुलसी खाने में क्या बनाया है हसमत सुबा शाम उस कुछ भी बोलता है अगर दूसरे बेटे ने भी धोका दे दिया तो हरे मुझ पर तो भरो सा रगना मा इस तुलसी को पार्सल करने की जिम्बेदारी मेरी है हम सब पीके की शादी में खुले दिल से जाएंगे ठीक है मुस्कुराते हुए सही का ना भाई तीन चार बार दा एक बाटली विश्य जाकर पीलो है मंगाऊं क्या है कि देखो कितना संवाल है नमस्ते अंची कैसी है मैं अच्छी हूं आप कैसी है तुलसी तुलसी कहां थी हां बस ऐसे ही थोड़ा हाई कहां है शेर अंदर होंगे अच्छा चाहां अंची ठीक है थोड़ा सब भाव क्या देदिया तुम तो लेट आना शुरू हो गए है अब फैमली का एक मेंबर लेट हो जाए तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना पाटनर क्या मैं जो बोल रहे हैं उसका तुम गलत मतलब क्यों निकाल रहे हो जब एक छट के नीचे रहेंगे तो सब सबच जाओं क्या मतलब यह लड़का तुम्हें कैसा लग लग रहा है क्यों वो तुलसी के लिए और मेरे भाई का क्या कॉन सीके वो धोकानी देगा इसकी क्या गरेंटिये बाटनर क्या तुम्हारूं से बातिक कर रही हो उधर पापा तुम्हें ढून रहे हैं आजा ले जाओ इसे हम तो फालतू लोगों से बात कर रही थी तो तुम क्यों जवाब दे रहे हैं हां सारे महमानों का ख्याल रख्या वेज नौन वेच सब किला दिया है शादी हो रही है शादी की बाते भी हो रही है सब का में एक साथ लगता है तुम लोगों से मिलने की बाद मेरा कलेक्टर बनने का सपना तो गया जमीन पर रहो हवा में मत उड़ो फिर कलेक्टर बनने का सपना सच वजाएगा नहीं नहीं सही बोलाना है हाँ ओके भई यहाँ आज के बाद दुलहन कभी नहीं आसेगी दुलहन तो मुझे को जाद ही सीधी लग रही है देखो मैं तो अपनी शादी में पक्का हाई हील पहनने वाली हो ताकि मैं लंबी हो जाओं और मेरा सर नहीं जुके अगर उसे मेरे पास आना है तो उसे जुकना पड़ेगा सही है पाटनर मैं भी ऐसी बीवी चाहता हूं जो अपना और मेरा दोनों का सरूचा रखे लो मैं तुम्हारी बात नहीं करी हूं जादा ओड है एक मिनेट सुनो ना वो मुझे तुमसे एक सवाल पूछना है तुम्हें कौन से फ्रूट खाने में अच्छा लगता है मेरी मा और बहन इसी तरफ देख रहे हैं बाद में बात करते हैं मा आओ ना यह बात में करेंगे ठीक है तुम्हारे लिए कौन इंपॉटेंट है मैं या तुम्हारी मा और मेरा क्या बेटा आ भी जाओ मा बस एक मिनट में आया लगता उसका टेस्ट ले रही है इसलिए थो अगर तुम्हें मेरा ख्याल ऐसे रखना होगा जैसे तुम अपनी रानी बेटी का रखोगे अगर तुम मेरी ये शर्त माननी को तयार हो जाओ तो मैं शादी कर लूँगी तो बताओ पाट्ना मन्जूर है पापा मुझे माफ कर दो ना पापा भागने का फुरा प्लानिंग था अपने भाई को बोल कि यहां से चला जाए मैं तुझे कभी आशिरवाद नहीं दूगा पापा प्लीज पापा जिसका डर था वही हुआ दूसरे बेटे ने भी धोका दे दिया सुन तुलसी तुझसे एक बात कहनी है ना सुनके बुरा मानना ना जाके मा के कान भरना समझी बोलो ना मामा जी ने मूपे साफ साफ कह दिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए पर वो अपने किसी भी बेटे की शादी तुझसे तो बिलकुल भी ने करवाएंगे अब ये बात मां से कैसे कहता इसलिए मैं दूसरे लड़के ढूणने लगा और मां मेरे का जोक सुना है यार चपल लेकर भाग के आप अब अच्छा था तुम कमान हो हे भाई माने मेरी बात सुनी होगी क्या ठीक है जाके पूछ के आता हूं अरे नहीं सुनी होगी अरे आप बताईये सुनी होगी और सुन भी लेंगी तो क्या है सही का बाबा आपको पता है न वो घुस्तेम अपने भाईयों से बात करना चोड़ देंगी आ सही का तुमने ऐसा कर सकती है भाई सुनो ना मैंने जो कुछ भूला था वो वापिस से बोलता हूँ तुम जाके मा की तरह एंट्री मारो ना और देखो कुछ सुनाई देता है कि यह क्या नॉटन की है अगर पिचर में काम कर लेता तो अच्छे खासे पैसे कमा लेता बाबा रेड़ी एक्शन मामा जी ने मूँपे साफ साफ कह दिया था कि चाहे कुछ भी हो जाया पर वो अपने किसी भी बेटे की चादी तुछ से तो बिल्कूल भी नहीं करवाई यह क्या कह रहा है बेटा थोड़ा सुनाई दिया और थोड़ा सुनाई नहीं भी दिया मैं कहा रही हो न माने हर बात तुछ सुनाई दिया यह नहीं चलफागे यह से हट तो फिर अब किसको बोले है मुझे तो बख्ष दो इन्होंने भी हाथ कड़े करती है अचा भाई तुम मेरी जगा बैठा और मैंने जो कुछ बोला था वही बोलना मैं जाकर मां की तरह एंट्री मारता हूं और देखता हूं कुछ सुनाई देता है क्या आक्सन बाबा जी डायलोग भूल गया एक बार और बहुत कड़क डायरेक्टर है आक्सन मेरी प्यारी मां पहली बार तो मैंने नहीं सुना था बेटा लेकिन दूसरी बार अच्छे से सुन लिया फिल्म पिट गई डिरेक्टर की आखरी पिचर थी यला सभी लोग मुझसे छिपाते हैं मुझे धोका देते हैं पर मैंने आज तक किसी को धोका नहीं दिया शायद इसलिए मुझे इतने दुख देखने को मिलते हैं बेटा मा आपको कोई भी धोका नहीं दे रहा है वो पैसों से मेरी उकात तोल रहे हैं ना लेकिन वो कौन होते हैं मुझे और तुमारी बहन को परखने वाले मा उसने जिससे प्यार किया उससे शादी कर ली इसमें हम लोग क्या करें करनी पड़ी क्योंकि वो उसके साथ भाग गया था अरे वो सब के सब चोर और मकार हैं ये ऐसे लोग हैं जो अपने बेटे के नाम पर ज्यादा से ज्यादा देहेज लेकर अपने घर की तीजोरी भरना चाहते हैं जिनके पास कुछ नहीं उनकी कोई इज़त नहीं क्या हैं नहीं सो पाते तो अब बिलकुल गरीब हैं जो लोग संतोशी होते हैं वो हमेशा चैन के नीन्स होते हैं सो करोर रखे क्या फायदा बाबा आपने बिलकुल सही का अरे थेखना मा, आपनी बैयन के लिए एक नंबर रिष्टा लेकर आऊंगा, ऐसी जोडी बनाऊंगा, जो स्वर्ग में भी नहीं बनी होगी, जैसे फालू दे और आइसक्रीम की जोडी है, मेरी रसमलाई, हेलो, पाटना, कावेरी को लेबर पेंट शुरू हो गया, जल्दी मेरे भाई तुम को आ रहे हो, जल्दी आ जाओंगा, तेरे सेट को फोन लगा के बोलूं कि तेरा बाप मर गया है, अरे बात सुन, लाखों रुपे कमाने का फाइदा ही क्या है, जब इतने मुश्किल वक्त में तू अपनी बीवी के साथ नहीं रह सकता, हम उसका ख्याल र सुन, जलिवरी में अकेला छोड़ा ना तो जान ले लूँगी, ऐसा हो ही ने सकता, जैसे तुम्हारा पावभारी होगा, मैं छोड़ के दुबाई भाग जाओंगा, मैं दिन रात तुम्हारी सेवा करूंगा, कैसी सेवा करोगे, आप ऐसी बाते सब के सामने, मेरी बास क्या मदद करनी है, मुझे इस कार से उतार कर ओटो में बढ़ा दो, प्लीज, क्यो क्या हुआ, इन दोनों की प्यार भरी बाता सुटकर मेरी जान निकल जाएगी, ये बेल गाड़ी की तरह गाड़ी चला रहा है, गाड़ी से लाओंगा तो बच्चे को छटका लेगा, इस अरे गवर्मेंट हॉस्पिटल में ले जाना चाहिए था, चंदरिका ने बोला प्राइवेट हॉस्पिटल में ले चलो तो लेगे, इड्वांस पेमेंट कितना किया, अरे बताऊंगा तो हाट अट अटेक हो जाएगा, जल्दी आ जाओ, तू वहीं रुक मैं आता हूँ, अरुर अटीक है पापा, जोर जोर से, अरे बापी, लो ठूसो ना, अरे खाव ना, जाओ, चाचा की अकाउंट मैए, बिवय दी मंगाईए, वो भी यागी, तू कितनी क्यूट है, बिलकुल अपनी माँ पर गई है, अरे, कहां ये, कहां ये, अरे एटे जियों, अईयों पूर्हेट पर किस करवाना बहुत अच्छा लगता है ह। लोंग किस हो तो और अच्छा है लेकिन लोंग किस फूर हैड पर नहीं समझ कहा हूं समझो यह किस भी करोगे वावी साम नहीं है वो सो रही है उन्हें आराम करने दो बहुत गहरी नेंद में अरे जाओ यहां से तुम लोग जारें जारें बड़ा क्यूट बच्चा है अच्छा वा मापे नहीं गया हमारी फर्स्ट केस आज होनी चाहिए क्योंकि अगर आज हुई ना तो यह फर्स्ट क यह लो इसने भी रोना शुरू कर दिया अरे तुम लोग बाहर जाके चोच लडाओ रहा एसी लाइट सब चालू करके रखा है सब हमारे बिल में ही डालेंगे और यहां आने के लिए किसने कहा था रे खांडान में जो नया मेहमान पधार आए उसको देखो पैसा पैसा पह करता है तुम भी उन लड़कियों में से हो इसलिए तो बोल रही हूं क्या बोल रही थी अगर मैं थक जाओ तो तुम्हें मुझे उठाना पड़ेगा और जोर से हग करना पड़ेगा इतनी जोर से की सास तक ना ली जाए अगर तुम यह कर पाओगे तब ही मानूंगी तु क्यों मैं हाग तो कर लूँगा और मुझे बहुत शर्म आ रही है दिखने में तो शर्मीले नहीं लगते तो इतना बंद क्यों रहे हूं बिल्कुल सही पहचान है मुझे बेशरम हूं मैं एः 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 इस्क्यूज मी मेरे पापा सो रहे है तो क्या करें उनके मैं लूरी गए वो मैंने गादी है आप प्लीज उधर जाइए अच्छा सॉरी सॉरी भाई है पिता जी को चादर वड़ा दो यार का इलाज कहीं और करना बड़ेगा बच्ची कितनी क्यूट है आखिर तुम डिलिवरी के वक्त यहां नहीं आए दा प्लीज बाफ कर देना मुझे चलेगा तुम्हें यहां होना चाहिए था मैं चल्दी वहां आ जाओंगा हां तो क्या कह रही थी हां तो मैं बोल रहे थी मुझे रोज तुमसे हजार कैस तो चाहिए ही चाहिए और कुछ अगर गुसे में हुई तो सौ के सौर और जादा गुसे में हुई तो पान्सो के सौर चाहि क्या कहां तुम्हारी और तुम्हारी बहन के लिए रिष्टा आया है कहो तो बात आगे बढ़ाओं अच्छा उने बुला लीजिए माँ क्या कहाँ तुम्हारे होश तुठीकाने में हैं वो तुमसे बड़ी है तो क्या हो गया आजकल सब कुच चलता है रही क्या चलता है दस साल के बाद लाथी के साड़े चलीगी चलता है बोलता है चुकर भाई तुने-दैखा नही कितना एंसे ल ुशे। कि इसके शादी यहां मर्जी से होती है, जिन्दीगी भर यहां कुमारी बैठी रहेगी, शादी के बाद भी तो प्यार हो सकता है, देखो मा, भाई चंद्रिका को चाहता है तो पहले इनकी शादी कराईए, उसके बाद आप जहां चाहेंगी मैं वहाँ शादी करने के लिए ते अंकल, ये दोनों एक दूसरे को बच्छवन से प्यार करते आ रहे हैं, बड़े अंकल ने तो मुझे अपनी बहु बनाया नहीं, कम से कम आप इन दोनों की एक्छा पूरी कर दीजे ना, मेरी मा और मेरा भाई, मेरी खातर बहुत घलत फैसला लेनी जा रहे हैं, आप ज़र सोच समझ कर फैसला कीजे ना, अंकल, प्लीज अंकल, जरूर सोचे ना, इस बारे में, लीज इनकी एक्छा पूरी कर दीजे, बड़े भाईया के बारे में क्या कहा तुने, मेरा बड़ा भाई इस रिष्टे को लेकर बिल्कुल साफ है, और तु अच्छी तरह से जानती है कि वो तेरे साथ अपने किसी भी बेटे की शादी नहीं करेगा, क्योंकि तेरे साथ को शादी नहीं करना चाहता, और तु यहाँ अपने भाई का रिष्टा लेकर आईए, चल लेकर आशे, जा, पापा अप इस तरह चिला कर उसकी बेज़ेती क्यों कर रहे हैं, तेरा मैंने कहाने निकल, मैंने कहाने निकल, मामा, आपको तुलसी पसंद नहीं है, तो असे बात नहीं करते, उसे बुरा भला कहने की क्या ज़रों थी, अगर उसने कोई हलत कदम उठा लिया, तो कौन जिम्मेदार होगा, आहिंदा अगर तुलसी को किसी ने कुछ भी कहा, तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा, अपनी यह अकर पूलिस टेशन में दिखाना, तुम सब की आखो पर लालेच का परदा चड़ा हुआ है, इसलिए रिष्टे नाते क्या होते हैं, ये तुम लोग समझ नहीं पाऊ कैसे खास लेते हो, क्या क्या बाबा, हमने शादी की बात कर लिये, इसके परिवार में किसी को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो चाहते हैं कि इसका बिजनेस सेट करके दे बिजनेस सेट करके? हम सब इंदजाम कर लेंगे भाई हाँ, तो ठीक है आप इसके लिए तैयार कैसे हो गए? आपको उसके जनम के बारे में नहीं पता? आप लोगों की वज़े से तैयार हुआ मुझे लगा आप तुलसी को अपनी बेटी समझते हैं वो तो है, लेकिन उसका खून हमसे अलग है ना देखिए, मैंने आपकी फैमिली में शादी की जो लड़की आपके घर आ रही है वो हमारे लेवल की होनी चाहिए ना ठीक है करड़ालिये करड़ालिये से क्या मतलब बहनोई जी? आपको भी शामिल होना पड़ेगा तो बाहर खड़े होकर सिर्फ तमाशा देखूँगा आप ही पताईए, अब मैं क्या करूँ बैर? भाईया, लड़की बहुत अच्छी है, आप बिलकुल मज सोचे अरे, तू तो अपने घर का लड़का है पर इस वक्त हाथ जरा तंग है बोलिए साब जी, मेरे भतीजे को पाँच लाख रुपिया अर्जन्ट चाहिए हाँ, लोटा देगा सूथ समेत थोड़ी मदद कर दो भाई मैं खोदा आपसे ब्याश पर पैसा लेता हूँ, मजा कर रहे ही क्या? अरे, मैं जो कह रहा हूँ, वो समझो बात कुछ समझ नहीं आई एक काम करो शाम को, उनसे पैसे ले लेना पर बिना भुले हर महीने की पांच तारीक को सूथ दे देना आप फिकर मत कीजे और पैसों की फिजूल खर्ची मत करना आपका बहुत-बहुत शुक्रिया साफ जी-स.मेश.श.व बांच दो Hindi म adaptala değer के बांच ओने धी अज मिव दिना दो पैसे उसे दे देना वह ठीक,इक पैसे शोध देगा मुझे दे देना पैसे पेड़ पेवुकते हैं, जो निकालके उसे दे दू कि नमस्ते, आई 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 इतनी देर हो गया और लड़के वालों की तरफ से अभी तक कोई नहीं आया है आते ही हूंगे माप वो सकता है शुब मवर्वत का इंतजार कर रहे हूं थोड़ी दिर में आ जाएंगे नमस्ते भावी जी मेरे भाई के घर में कुछ दिक्कत आ गई है सगाई रोकने को बोला है उन्होंने यह क्या बोल रही है भावी जी देखा उनके परिवार ने हमारे साथ धोखा किया है धोखा उन्हें ये सब हमें पहले बता देना चाहिए था ना मंदिर में बुला के हमारी बेज़ती कर रहे है अब तुलसी की किस्मत में शादी लिखी यह नहीं है यह तो बहुत ही बुरा हो गया हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था पापा बेहनोई की बात तो हमें माननी पड़े एक बेटा क्या बात है जै तू तो बहुत शाणा हो गया आजकर क्या प्लैनिंग है तेरी बाई मान गया वह चाचा का कोई वारिस तो है नहीं तो प्रपर्टी का मालिक तो बन जाएगा है ना नहीं रहे ऐसा कुछ नहीं है तो यह गोल गोल को माफिरा के क्या बात कर रहा है जो तेरे दिल में साफ साफ क्या दे देख भाई बात यह है कि तेरी शादी अभी हुई नहीं है और अंकल की कोई अलाद नहीं है तो इतना पैसा जमा करके क्या फैदा है कम से कम ठेके पे थ शिसला देना मेरा फर्ज है बगवान ने तेरे आत्मी अमरित का लोटा पकड़ाया है पीना पी तेरी मर्जी आटी जी आप यहां क्यों बैठी है बस थोड़ा सा ठक गई हूं बेटा आराम कर रही हूं आईए मैं आपको छोड़ देता हूं मेरा बेटा मुझे लेने आ ही रहा है पास में है क्यों हम इंसान नहीं है हमारी गाड़ी पर नहीं बैठ सकती अरे ऐसी बात नहीं है तुमने अभी तक शादी क्यों नहीं की मैं तो चाता हूं लेकिन क्या करें कोई अपनी बेटी का हाथ मुझे देना ही नहीं चाता है आओ चाय पीक के जाओ नहीं आँटी वैसे मैं तुलसी का हाथ जो मांगा उसके लिए बुरा मत मनी है क्यों उससे शादी करने के लिए मना कर दो अरे नहीं नहीं, ऐसी बात बिलकुल नहीं है, तुलसी बहुत खुबसूरत और स्मार्ट लड़की है, जिसके साथ उसकी शादी होगी बहुत ही नसीब वाला होगा, उसकी जिन्दगी सबर जाएगी, सगाई तूटने की वज़ा आपके रिष्टेदार ही हैं, पता हैं? ये तुम क्या कह रहे हो? जब ऐसे रिष्टेदार हों, तो दुश्मन की क्या जुरूत है, अपने आपको समालिया और घर जाएगी तू बता बेटा, तू शादी करेगा? क्या पता हूँ आँटी, मेरा नाम इस इलाके में बहुत बदनाम है, शराप की एक बून तक नहीं पीता, लेकिन बार चलाता हूँ, बोले तो बहुत शरीफ हूँ, लेकिन फिर भी कोई अपनी बेटी मुझे नहीं देना चाता, देखिया आँटी, मैं बस अपने काम से का और बागे चीज़ों पर ध्यान नहीं देता, क्या मैं इस बारे में अपने बेटे और बेटी से पूछ लो, मुझे ये रिष्टा मनजूर है, पर बेटा और बेटी ना कह दिये तो, आँटी जी, आपने पूछा बहुत अच्छा लगा, दिल खुश कर दिया, चलता हूँ कैसी बाते कर लियो मा, इसको किसी के भी गले में बांदू, कितनी बार कैचेगों, मैं तुलसी के लिए अच्छा लड़का ढून रहा हूँ, और वो लड़का कब मिलेगा, थोड़ा सबर करो, मिल जाएगा मा, मुझे वो बहुत पसंद आया है, और मैं उससे उसी दिन शा उसके माबाप सालों से आपस में बात नहीं करते, एक घर में दो चुले जलते हैं, उस पर इन चीजों का कोई फर्थ नहीं पड़ता, तो यहां कौन अच्छ है भाई, सभी लोग तो नकली मुखहटा लगा कर बैठे हों हैं, कम से कम वो जैसा दिखता है, वो वैसा ही है, तेख थोड़ा और इंदेजार कर, हमारी पैचान में और भी लड़के हैं, अच्छा रिष्टा मिल जाएगा, फिर कोई रिष्टिदार हमारी शादी में अडंगा डाल कर रुखवा देंगे, सभी लोग मुझे पसंद करते हैं ना भाई, पर कोई मुझसे शादी नहीं कर हैं, जबकि पूरा गाउं मुझे लेकर उल्टी सीधी बाते करता है, मुझसे वादा करो भाई, मेरी शादी की बात अब यहां नहीं होगी, मैं आप लोगों के साथ यहां रहना चाहती हूँ, यह लगातार मेरी शादी की बात अब मुझसे बरदाश्ट नहीं हो रही है, तुलसी के किसमत में शादी लिखी यह नहीं है, यह तो बहुत ही बुरा हो गया, मुझे लगा आप तुलसी को प्री बेटी समझते हैं, जो क्या हुआ, उसका खौन तो अलग है ना हमसे, तुमने किस के घर में जन्म लिया, कौन शादी करने वाला है तुमसे, सभी लोग मुझे पसंद करते हैं, लेकिन कोई मुझे से शादी नहीं करना चाहता, मुझे वो बहुत पसंद है भाई, सब कुछ मैं देखनू में तो टेंचन मतले, काल जाजा जा जाजा बाबा पाबा बाबा आरे पाने कम अहारतोने जलाज बहुट ओड़ीज़ फचे अचे बहुंद़ीज़ ये बहुंद़ीज़ इस अचे बहुट बहुंद़ीज़ क्या हुट चाचा जी, राना आजाओ भाई आओ ना, चलो बड़ भीया, वो सोच रही होगी कि हम उसकी बेटी की शादी अटेंड करेंगे जबकि हम करेंगे ही नहीं बहुत ज्यादा अकड़ दे थी उस दिन, आज सब समझना आ जाएगा हमारे काफी रिष्टेदार इस शादी में नहीं आए मा, वो छुट्टी मनाने के लिए तीर्थ पर गए है मेरी बेहन की शादी में आने के लिए उनके पास मू रह गया था गया बाबा जी, जल्दी कीज़े ना, मोहर्त निकल रहा है बाबा, आप दे दीजे एक मिनिट, रुख जाएए चाचा जी, आप आजाएए बाबा, बाबा, जी आपका है इंड लिएम हाई भीया, हैपी बैरिट लाइफ, थांक्स भीया, ये ले जी बैनोई जी, ये लो, अरे कैसे पहना हरो, हाजा, यहाँ पर खड़ी हो जा, संभड कर, खाम साब इंदे साम कर लेंगे, वो हमारे कलकत थावाने, उन्ही को दे दे, मैं अपने जीजा जी के पास कड़ा हूँगा, हाँ, हाँ, जीजा जी, मेरी बैन तुल्सी का खयाल रखेगा, हाँ, हाँ, कहने की बात थोड़ी न है, मैंने सुना कि तुम और तुम्हारे बाबा नहीं चाहते थी कि ये शादी हो, नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, अच्छा, मीठी चुरी की बात सुनी होगी, अब देख भी ले, साले साभ, आगे, आगे, देख तु, तुल्सी, घूख लगी है, चलो न, चलो, शादी की रसम पूरी होने के बाद दूला यहां लंच तक बैठा रहा, उसने महमानों को खाना भी खिलाया, और जो वीडियो बना रहा था, उसने उन दोनों से कहा थोड़ा करीब आगे खड़े हो जाओ, उस बाद से नाराज हो गया और उसे गाली दे कर चला गया, सब लोग उसी को ढून रहे है, भैया, वो कहा गया होगा, यहां बार में तो नहीं है बेटा, वो तो घर पे भी नहीं है, वो बदला लेने की कोशिश कर रहा है, आच्छा कुछ पता चले तो फोन करना, मुझे अजीत मेरी पत्नी के साथ, दोनों साथ में भागी, वो सुनो, बेटे का पित खराब हो गया है, जिंगर, अजीत येडा है, अंधा नहीं है, अपनी बीवी को संभाल, ये लो, ये तो यहां बटक रहा है, आब दूले राजा, शादी में क्यों ने बुलाया, दिल नहीं कि चल ठीक है, पर रोड पे क्यों बटक रहा है तू, अमेरिका जा रहा हूँ, अजीत भाई, मेरा दंदा तो चोपट कर दिया, पर अपनी पोली पत्नी की जिंदगी खराब मत कर, तू सच मुझ शेर चोड़के चला जा बाई, इसलिए मैं ने तेरे को बुलाया नी, ये तो हो गया, उठा बातरूम जाके नहा के फ्रेश होके आ गया, वैसे भी छे वजे पोच्छा है ना, अपने बास बहुत टाइम है, टेंशन मत लो, जे लो, खुश रहो बेटा, आए ना, जीजा जी, मुझे भी पैर चुना पसंद नहीं है, ये सब पुरानी रसमें इनकी क्य जरूरत है, वैसे भी इनकी दुआएं हमारे साथ तो रहती हैं हमेशा, अरे तुसी, तुभी छोड़ना ये सब क्यों कर रही है, अरे किस्मत वालों को ये बड़ों की दुआ मिलती है, अगर जिंदगी को थोड़ा सीरिस निलोगी न, जीना असान हो जाएगा, अगर हलके मिलोगी न, तो मुश्किल हो जाएगा, हाँ समझ गई बेटा, खुश रहो, हाँ बोलो, ये दामाद के चेहरे पे इतनी अकड क्यों है, उसको और भी ज्यादा दहे चाहिए, बोलो देते हो क्या, अच्छा लग रहा है, अकड बनी रहे, खुश रहो मैंती, जोग जोग ज अरे तोलसी, पहले बढ़ो का शिराती है, अरे नहीं, भाई के पैर नहीं छुटे, शागुन समझ लो, हमेशा खुश रहो, अरे अरे बहने पैर नहीं पढ़ती, गले लगती है, अरे पगली, हितना रोना किस बात का, मैं, बाबा, भाई, हम लोग सब तुझसे मिलना आया करेंगे ना, मा सबसे सुझाओ, आजाओ, नाना नानी से आशिरवाद ले लो, अल्ला तुम्हें सलामत रखे, इंशायला, सलामत रखे, बाबा, अंकल और अंटी, और बाकी सभी बड़े बुजर्ग, मुझे माफ कर दीजेगा, अगर मैंने कभी गलती से आप लोगों का दिल दुखाया हो, मैं किसमत वाली हूँ कि आप लोगों का प्यार मिला, मा, मेरी अपनी मा ने भी मुझे कभी इतने प्यार से नहीं बाला, आपका ऐसान मानने के लिए, मुझे एक सिंदगी कम पड़ेगी, मेरे भाई ने मेरे खातर जितना सा है, उतना कोई नहीं सह सकता चलो, चलो, ते जोरी है, मैं तुम्हे अपने बेटे को देख रहा हूँ, वो मरा नहीं है बेटा, अब भी जिन्दा है वाईमार, वाईमार जाल मार उसे, चल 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 गूं के मार आजा चुट नाना है पीछे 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 और वार पीछे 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 चल चल आगे बाड़ चल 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 एक कमाल कर दिया वेखा मेरे शेर को चल बड़ूगा नाई कमाल की बात है कि ये लोग खेल को खेल की भाउना से लेते और हारने पर बुरा नहीं मानते इन दोनों को बटपन चाहिए देखता आ रहा हूं दोनों में गहरी दोस्ती है ये लोग खेल के नाम पे धंदा कर रहे हैं ये दोस्ति इनको एक न एक दिन महेंगी पड़ेगी जब चाल आगा बस आगया क्या हास रहा है चल यहादे चल जो लख्शन की है का देख कौन आया है हुँँँँँँँँँँँ अश्या के सबस्सार गए यह इंहत्म वाला है इसे रखे ये तेरे लिए यह लेजिए क्या लृटे ? अगर हमने शादी कर ली तो गाओं में बऒाल मत जाएगा दखिए मैं आप तुसरे काउंसे लड़की भगाकर या दंगा करवाईगा क्या तुम्हारे किसी काम में कोई साथ नहीं देगा तुम्हारे साथ के जरूरत नहीं है कुछ चिंता मत कर सब अच्छा ही होगा हमें हराने वाला अब तक पैदा नहीं हुआ बहुत ज्यादा अकड़े तुझे अपनी अवकाद में रहकर बात किया कर जूता निकाल के मारूंगा यह क्या बोला रहे चोड़ा रहे चोड़ा है तुम बात को आगे मत बढ़ा आगे ना बढ़ाओ छोड़ना इनको तो यहीं जिन्दागार दूंगा चल यहांसे तुझे पैसे रख चोड़ना सबको यह पैसे रख ले आपको यह ले दोस्त को है रहा नहीं सकता आप उनको यहां चल बहुत आठ रहे चल बहुत बॉट आयां चलो लुका चलो जली करो तुझे चिंता मत कर सब अच्छाही होगा रड़का यह लड़की किया लड़की लड़का पीड़ा हुआ अपतो खोशा आपको यह बटा अबीचिसकी जाय ज़रूत नहीं अरे बैटना तो क्य छलो छलो चलो आप में ले लाती है हम लागरा है कि यह लए त इसली तू मेरे पास आइ शुआ है इंप्ट का इसली जर्ट कर दो जुआ है जहा है शुट्ट को अब पर बारा है तुस्थ इसली आप मुझे दर्मा किसी ने हमारे धर्मा को मार दिया किसने धर्मा मेरे भाई चल भाग धर्मा धर्मा मेरे भाई ये क्या हो गया धर्मा धर्मा पापाए सब बाहर हो गया है अधर्मा अधर्मा गया है पया था बाहर है अधर्मा करोद्थ यह खर के अधर्मा तरगुष्टी इस हमत कैसी हो या कोई हेल मेरी बतत करो देख में कहां से आगिया कौन है कौन है कौन है यहां कर रहा है छोड़ों में लेदर वह तो बारा दिखाए रहा है तू का जा रहा है तिमाग तो सही है ना तेरा चिपचा बंदर चल सुनिये इसे रख लें यह कुछ पैसे हैं खर्चे के लिए ले लो ना चलता हूं रामेश्वर हाँ सुनाये की हर चीज तुम दो दो खरीते हो जानते हैं अगर मैं मरता तो धर्मा भी यही करता बच्चों को ज्यादा मट डाटा करो वो अपने आप ही सीख जाएंगे अब तुम जाओ उस घर्टना के बाद अक्सार रामेश्वर अपने दोस्त की पत्नी और उसके बच्चों का हाल लेने के लिए उसके घर जाने लगा मुद दिखाने लाइक नहीं छोड़ा इसने रामेश्वर को कुछ बोलेंगे नहीं आप भाभी भी कहा कुछ बोल रही हैं पूरा गाउं हमारा मजाक उड़ा रहा है अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो हम यह घर छोड़कर चले जाएंगे पानी गरम हो गया क्या गाउं वाल क्या हुआ अरे बापरे मैं आप की कसम खाकर कह रहा हूं कि जैसा भी गाउंवाले समझ रहे हमारे बीच वैसा कुछ भी नहीं है पैसे से इने लोगों के साथ थोड़ा वक्त विता कर भी उनकी मदद की जा सकती हर रिष्टा गलत ही होता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं मुझ अजय फ़र्ग वात का पड़ता है कि आप लोग मेरे बारे में क्या सोचते है आप लोग मुझे गलत ना समझे इसलिए मैं बात बताई मैं सब की बात क्यों सुनौं मुझे आप पे विश्वास है भरोसा है आप पर इसलिए पूछा कि आप की कान तक ये बात मोचिया नही मैं बहुत पहले से सब सुनता आ रहा हूँ है इतनी सी बात के लिए धेर सारी मिर्ची क्यूं जा रादी मिर्ची का भाव तुम्हें पता है हमेशा अच्छे कपड़े पहने के ढंग से रहा करो हैं पापा खाना तयार है पापा मेरे पासा तुलसी तो ने खारा खाया क्या खाया डाल चावल पापा चूहें फसलों को बहुत बरबाद कर रहे हैं अरे अब क्या करें अरुन को भेज़ देना दुकान तक गया है आये तो जल्दी भेज देना ठीक है भेज दूँगी सुने बेटा तुम लोगों के खेतों में भी फेसिंग लगानी है क्या हां लगाते हैं ज़रा वो तार देना यह ले इसे फकड़ और वहां जाए तू वहां पहुंच मैं कनेक्शन लगाता हूं यह अरुन का बच्चा भी कहां रह गया बस आने वाला होगा भूम हम बत्ता ने ये लड़का बिना बताय कहां चला जाता है चल्ड़ तवागर अ अच्छे ज किझ और खीट आईट कर उसे चौड़ दे अब यहां पर ढ़ाज मंते चल्मां हां जोर से ओरंचाब अरे भगवान मेरा बच्चा अरे आओ पापा जल्दी जे पावर काटो बेन स्विच आफ करो जल्दी जल्दी कार पीटा मेरा बच्चा क्या होगा चल्दी उठाओ उन्हें उठाओ चल्दी करो जल्दी से इनका दासंसकार कर दो नहीं तो पुलिस केस बन जाएगा चल्दी ले चलो इनको जल्दी से ले चलो इससे पहले की पुलिस आ जाए चलो जल्दी उठाओ अगर पुलिस यहां आ गई तो सब जेल जाएंगे चलो जल्दी करो अरे उठो चलो उठो रोने दोने का टाइम नहीं है हमने किसी को नहीं बताया इधर उदर से लकड़िया जबा की और रातो रात उनका दास अंसकार करती है पती और बेटे का गम तुलसी की मा बरदाश्ट नहीं कर पाई और कुछी महीनों में घुजर गई शादी के बाद हमें तुलसी की ज़ादा फिकर हो रही है उसके साथ कुछ गलत नहीं हो जाए अभी यकीन नहीं हो रहा मैंने सुना कि कल शादी में रोना धोना मचा उसके अपने माबाप जिन्दा होते वो भी इतना नहीं रोते बिल्कुल सेंटिमेंटल एपिसोड जैसी मापी नाधी ते पर माफी भी मांगी ती ऊहाओ उसदिन मेरे दिल ने का कि यह लड़की खराए सोना है तुमसे बात करना ही नहीं बल्कि तुम आपने बारे में क्या समझते हि Scholars सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं मैं तुम्हारी बात नहीं मानने वाली है तुम्हें कैसे बता अरे उसकी जैसी आजीब हजी किसी की हो इनी सकती है अब सो नहीं रहें बाबा तु इतनी जोर से बात करेगा तो मैं कैसे सोंगा अरे वो पड़ी लिखी है ना इसलिए उसे हस हस के फोन पे खरी खोटी सुना रही है ये रिष्टेदार भी बड़ी अजीब चीज होते हैं नहीं कभी छपर फाड़के खुशी देते हैं कभी दिल तोड़के मायूस करते हैं तु रिष्टेदारों को दावत कब दे रहा है बेटा बाबा पहले तूलसी को और उसके पती को तो दावत दे देने देने दीजिए अब तैयार नहीं हुई बाबा आप येसब कुछ नहीं चलेगा एक बहू होने के नाते में घर में दो किचन नहीं रहने दूँगी चली तयार हो जाइए हमें अपने भाई के घर जाना है चली Wal कैसे अब हम चले चलते हैं मुझसे शादी करने से पहले तुमने एक बार भी नहीं सोचा इसलिए मैं तुम्हारा ऐसा खयाल रखूँगा जैसा तुम्हारे भाई ने भी नहीं रखा होगा हाँ मैं जानती हूँ लेकिन मुझे नहीं लगते मेरे भाई जैसा मेरा खयाल आप रख पाएंगे हां भाई हेलो तुलसी अरे का रहे गी बस निकल रहे हैं भाई तो क्या खाली हाथ जाए बाबो जी तुलसी और जीजा जी कहां पर रहे हैं वो लोग तो आदे गंटे पहड़े हैं निकल गए थे अच्छा ये बैठिये नमस्त्री आपको तुलसी तुम्ह तुम्हें जो चाहिए और तुम्हारे भाई को जो पसंदे सब ले मैं देखता हूँ अरुन सुन जी चाचा जी वो मिश्णा जी पता रहे थे अभी तक तुने सूद का पैसा नहीं दिया बस दावत हो जाए फिर दे दूँगा चाचा जी मेरा नाम खराब मत करना यह आप मुझे यहां क्यों लेकर आ गए हैं रिष्टे में यह तुम्हारे भाई जैसा ही है लेकिन सगा थोड़ी नहीं है अच्छे अच्छे यह फोन नहीं मुसीबत है अरे वा आज यहां का रस्ता कैसे भूलकर है अरे कुछ नहीं आपके हाँ दावत खाने के लिए यह तुम्हारा जो बहनों ही है ना वो अपने दोस्त की घर पे और तुम्हारी दावत में नहीं आने बाला यह तुमसे किस ने का मैं कलेक्टर हूँ सब पता रहता है मुझे क्यों बै अपनी बेहन और जीजा को बुलाया है ना तुने कितना इंतजार कराएगा सबको अच्छा हुआ तुम लोग आ गए अब यह भूख लग रहा है ए दीपक सबसे कहो कि जाके खाना खाले हाँ चलिए सब खाना खाली जे शर्मिंदा मत हो बेंड़ा तुलसी क्या है मा आप लोग परिशानों कर यहां क्यों आ गए हैं दामार जी को हमारे यहां आते शर्म आती है ना उसे कोई शर्म नहीं आ रही है बिल्कुल बेश्रम है अच्छा ठीक है तुई खा ले ना इसे खाना तुमा अरे कैसे हैं आप लोग सब ठीक है हम खाना लाये थे सब्सक्राइब के लिए जीजाजी का अंदर है किसी दोस्त की दावत पर अगे बेटा जीजाजी जीजाजी दरवादा खुलो क्या कर रहा है कि लगता है जीजाजी सो रहे हैं आप लोग आए बहुत अच्छा लगा देख रहा है चोटू जीजाजी कितना बड़ा खर बन वारे तुल्सी इसी में रहने वाली है आईए सासुमा कैसे हो बेटा कैसे हो फुपजी सोने के अटिंग कर रहे थे ना खाना लाई थी खाल बेटा खाना भी खाली और हाथ भी धोलिया और बोलिये नमस्ते जीजाज कुच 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 क चाचा जी कहा रहा है खाने भी बुलाई और कोई काम नहीं है किया इनके पास चुपकर कहीं भी कुछ भी बोलता है तुलसी भाई को ज्यादा आवाज कर देने लगता इसकी सर्विसेंग करानी पुड़े गहां भाई को डॉक्टर के पास क्यों नहीं ले जाती लगता इसका तो दिमाग खराब हो गया है नमक के नाम पर हम सब केमिकली तो खा रहे हैं कच्छा नमक या फिर सेंदा नमक वही सेहत के लिए अच्छा है वही खाना शुरू कर दे ठीक है चलो चलते हैं आओ मा चलते कागी बेचारी लड़कों पर बहुत अतियाचार होता ना मा शायद हर्द आमाद ऐसा नहीं होता बेटा तुमसे तो ढंक से बात भी नहीं की तुमसे तो बात की ना मा इतना काफी है अच्छी तरह ख्याल लगना इसका तुल्सी को भी लाओ इनको देख रहा हूं तो अपने पुराले दिन यादा रहे हैं जो फिर तुम्हारे साले ने क्या का कह रहा दा पैसा देगा घर जल्दी से बनवा लो आज तुम्हें पैसा देगा और कल उसके बदले में बार बार तुम पर अहसान जताएगा मैं मर गया हूं क्या जो तुम्हारी मदद करने के लिए कोई और तुम्हें पैसा दे पैसे क्यों कह रहे हैं चाचा जी जो सही है वही बोल रहा हूं तुम उससे पैसा लेकर अपना घर कैसे बना सकते हो दिखता हूं थोड़ा सोना बेज कर अगर सब कुछ ठीक हो गया तो मैं अपनी वसियत बन वांगा जिसमें सब कुछ में तुम्हारी नाम ही कर दूँगा तुम टेंशन मतलो मैं पैसों कंदाब करता हूं तुम घंका काम शुरू कर दो सुन ये लिए जल्दी से काम खतम कर दो मैंने में ग्रेप रवेश करना है तो अपने चाचा की वज़ा से मुझसे शादी की थी तो ये सब आपकी प्लानिंग थी ना ना ऐसी बात नहीं है आप लोगों ने मुझसे शादी के लिए पूछा तो मैंने हां कह दिया गलत किया मैं तुलसी मैं तुम्हें बहुत चाहता हूं और तुम्हारे भाई से उतना ही नफरत जरा बता तूसे पसंद क्यों नहीं करता हां इन्हीं से पूछे क्या प्रॉब्लम है इन्हें मुझे बताईए आप दोनों की बीच की दुश्मनी कैसे खतम की जाए अच्छा ठीक पहले लोग आते थे तो इज़ट के साथ मेरे पैर चूटे थे हाँ जूड कर गिड़्डा ते थे कि मुझे भी एक प्लॉट दे दो लेकिन आज वही लोग मेरे पास आते हैं और अकड में बोलते हैं कि मेरा पैसा मुझे वापस करो अब या तो मैं भाग जाऊं या फिर इस हॉल को बेज कर सबका करजा उतारू अगर तुमने केस वापस लिया तो सबका भला होगा यह तो करना बहुत मुश्किल है इसके लाबा कोई सेवाय है तो बताइए कर देंगे इसमें तुम्हारा क्या फाइदा होगा मैं तुम्हें प्रॉफिट में शेर भी दूँगा एक दूसरे का ध्यान रखेंगे तो सबके लिए अच्छा है ना दादा जी जोरे चुपे सुन रहे थे तुझे किसने कहा था ने के लिए है शेतान मनली अंदर थी वैसे मैंने कहा था ना पपीस लेने के लिए मेरी बात की कोई हिजद है यह नहीं वो पेटिशन हमने बहुत पहले फाइल के थी लेकिन उसका जज्ज्मेंट हाल ही में आय तो अदालत अपना फैसला सुना चुकी है, हम लोग चाके भी कुछ कर नहीं सकते हैं ताउजी अरुन, तुलसीन के परिवार में है, ये मत भूल जी जैजी है, मैं हूँ, सब मिल के खयाल रखेंगे जो आदमी जमीन का बटवारा करता है ना, उसकी जिन्दगी भी बढ़ जाती है, ये नानखटाय अच्छी है तब आब बोलिए, इनके साथ, मुझे क्या करना चाहिए मैं अब इसमें नहीं पड़ूँगा, आपको जो करना है कीजिए ये पैसे जमा रहें नितिशी है, मैं चलता है, ठीक है ये समाद, बिटा, तुल्सी, बिटा, क्या हुआ, तु ऐसे बिना बताए, अचानक कैसे चली आई, कुछ नहीं मा, बता ना बिटा, मैं समझ गई हूँ कि वो मुझसे शाधी क्यों करना चाहता था, वो तुमसे बदला लेना चाहता है, और अपने चाचा को खुश करना चाहता है, जब मैंने कहा हिए गल्ले तो मुझे मारने जोड़ा, और फिर, उसकी माने बीच पे रोग दिया, इस वक काम ही लगा हो, घर पर, चल, जाने द आजा, आजा, यह बैट काम आजाएगा, जिसमें मेरी बेन को हाथ लगाया, उसको छोड़ूगा नहीं, आजा, साम में कश्ट बारू, अरे तुझे छोड़के हमें कश्ट होगा, चल, अरे पाटनो, अरे सुन बेटा, तेरी बीवी अपने भाई को लेकर आई है, आजा, बागा, जल्दी बागा, मेरा भाई, आउंटी, जब समझाने के लिए बड़े लोग है, तो मेरी बहन घर कैसे आ गई, प्यार से सम्झा देते, तुलसी, चल, अपने घर पे जा, और दोबारा तुमसे ऐसी खलती होनी नहीं चाहिए, दुश्मन भागने न पाए, ये तो पल्टर ले करा गया, तुलसी, छोटे मोटे जगडे का पे नहीं होते, इसका मतब ये थोड़ी के घर छोड़ दो, एक और बात, ससुराल में रहके मायके के गुण कभी नहीं गाते हैं, ये तुम्हारे अपने हैं और इनकी चथ तुम्हारी दुनिया, ये क्या सीन मैं मारने के लिए बैट लेकर आया और ये तो पाठ पढ़ा रहा है, दुनिया में ऐसे कोई बात नहीं है, जैसे आमने सामने बैट के आराम से ना सुल जाया जा सके, लेकिन क्या करें, लोगों में बात करने के समझी नहीं है, सही का न बाबुजी, सही का बेटा, तुलसी, पता है जिन्दगी का दूसरा नाम ही संघर्ष होता है, इसमें हर तरह के उतारश अड़ा हो तो चलते ही रहेंगे, आला तो उसे भागने से अच्छा, उनका सामना करो तो सब सही हो जाता है, और ये बाद सिर्फ लड़कियों पर नहीं, लड़कों पर भी लाग आज से मेरी बहन तुलसी सिर्फ आपकी बहु नहीं बेटी भी है, चल जा चलता हमाजी, ठीक है बादूजी, ठीक है बटा, ये क्या हमारी तरफ निशाना है, अज तेरे को जान भुझके जाने दिया, जी-जा जी, आज तो आप बहुत ही अच्छे मुड़कों पर नहीं लग रहे हैं, आपका ये रूप मैंने कभी देखा नहीं था, ये देखके मुझे बड़ी खुशी होई, वो लोग हमें कुछ उल्टा सीधा कहने या करने पर मजबूर करना चाहते हैं, आज घुमा फिरा के समझाये तो है, उमीद है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा, और मजाग कर रहा हूँ यार, मजाग भी नहीं कर सकता तुम्हारे साथ, किसी भी बात का कोई भी मतलब निकाल ले तो तुम लोग पागल होगे है, हाँ चंदरिका, क्या हुआ, मैंने देखा कि तुम बड़ी तेजी से घर वापस जारी थी, ऐसा क्या, ठीक है, अगली बार मै मैं धीरे-धीरे घर जाओंगी, देखो तुलसी, तुम्हारा भाई मुझसे कुछ भी नहीं चुपाता है, वो बचपन से ही, तुम्हारी वज़े से काफी सारी दिक्कते जेलता आ रहा है, तुम्हें ये बात समझ नहीं चाहिए, मुश्किल कितनी भी हो, तुम्हें हमेश में लिखा है कि तुम कलेक्टर बन ही नहीं सकती, इसलिए अच्छा होगा कि मेरे भाई से शादी करके अपनी जिन्दगी सेटल करो, ये बात मैं नहीं कह रही, ये तुम्हारे पार्टनर ने कहा है, क्योंकि मुझे भी तुम दोनों की शादी से कोई दिक्कत नहीं है, इस अच्छा है, ऐसा गलती सी बेबत कहना, मेरा छोटा से दिल तूड जाएगा, अक्टिंग मत करो, मैंने सुना तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो, ये ये बात तुम्हें किसने बोली है, तुम्हारी बेहन ने, लेके, तुलसी का इफोन आ रहा है, तुम कुछ बोलना मता, सिर्फ बाते सुन दी जाना, ओके, नौरी शुक्ती में फस गया, अप, कैसी हो दुलसी, मैं जानती हूँ, वो तुम्हारी गर्फ्रेंड है, लेकिन मेरी हर बात, उसे बताने की ज़रूरत क्या है, हाँ, उसको और मेरा बैसे भी कोई नुकाबला नहीं, क्या बक्वास करी हो तुम, तुम मेरे बारे में ऐसे बात मती करो, तो अच्छा है, ओ, तो तुमने कॉन्फरेंस कॉल की हुई है, ए, अगर मेरा बस चले ना, तो तेरी शादी अपने भाई से हो नहीं ना दू, पागल कहीं की, मैं पागल, तुमसे तो बाद में निप्टू की, पहले तुम कि मेरे कलेक्टर बनने के बारे में तुमारा क्या ख्याल है, ऐसा कहा था या नहीं? नहीं, तुलसी मैंने ऐसा कब कहा तुमसे? कुछ दिन पहले ही तो कहा था तुमने, जब पांडे भी हमारे साथ था, अच्छा उस दिन की बाद, अरे तो ऐसा बोलना, वो कुछ कह रहा सकती है, कैसे यो झार क्यों फोनकिया? तुमने कहा था कि मैं का इस आ था क्लेक्टर नहीं सकती है, नहीं, नहीं, मैंने अइसा कभी clicking का, पॅनो पहले यह बता और कौन-कौन लाइन पर है उसके बाद मैं याद करके बताता हूं किसी और से फर्क नहीं पड़ता लेकिन तुम मेरे लिए ऐसी बात कैसे कर सब्सक्राइब क्या बात है मेडल मिलना चाहिए अरे परिक्षा में फेल हो गए थी और मुझे बताया तक नहीं इस मैंने तुम्हारा नंबर चंद्रे का आई-एस के नाम से से क्या बात है भाई चलो अच्छा है तुम मुझे इंपोर्टन्स देते हो हलो हलो हम अभी भी लाइन पर सुनाई दे रहा है तो सुन क्यों रहे हो कॉल काट क्यों नहीं देते ठीक है मैं काटता हूं यह खचाक द मेरे भाई को नहीं बुलाना चाहते तो कोई बात नहीं बस आपके माबाब और आपके चाचा बहुत होंगे ए मैंने यह घर अपनी महनत की कमाई से बनाया तो इसका उदगाटन भी शांदार होना चाहिए तो फिर मेरे भाई को बुलाने में क्या दिक्कत है नहीं ठीक है जा जो चाहे कर ले उसने अपनी मनुष शकल दिखाई तो यहां से बेजद हो कर जाएगा याद रख अपने मामा को फोन कर जरा ऑपने बॉल भे बॉल रहा हूं तुम्हें प्रविश का कोई इन्वेटिशन मिला क्या अरुन आया कहता हमें चलना चाहिए नहीं नहीं भाईया वो नहीं चाहते कि हम वहां जाएं उन्होंने गाउं के सभी लोगों को बुलाया है बस हमें नही वो तो ऐसे अकड़ रहा है जैसे उसने कोई महल बनाया है रखे अपना घर अपने पास मैं नहीं जाने वला उसके हाँ अरे अच्छा है ना भाईया वहाँ जाएंगे तो कुछ गिफ्ट लेकर देना पड़ेगा ऐसे खर्च होंगे आने जाने का खर्च भी बचेगा अच्छा है सारे रिष्टेदारों को बोल दो कोई भी उसकी आना जाए बोल दूगा हमें एकता होनी चाहिए ताउ जी हाँ एकता होनी चाहिए हाँ मैं सबसे कह दूँगा अरुन है क्या वहाँ पर क्या रे मिश्रा जी को सूथ का पेमिंट किया तुल्सी के ग्रह प्रवेश के बाद कर दूँगा जल्दी से कर दो बार-बार वो मुझे फोन कर रहे है ताउ जी हम नहीं गये तो फिर वो भी याँ पर नहीं आएंगे और ये रीद बन गे तो मिलना जुलना बंद हो जाएगा हाँ बंद हो जाएगा चलो ना ताउ जी वहाँ जाकर अपनी बेज़ती करवालो यहीं चाहता है हम एसे कोई नहीं जाएगा वहाँ हम चुपके से पूजा में जाकी अपना फर्ज निभा आएंगे बेटा हम वहाँ चुरीचे पर क्यूं जाएगे माँ हमने कोई खलत काम किया गया तुम्हारे ताउ जी अगर रिष्टिदारों को मना कर देंगे तो किसी की भी हिम्मत नहीं होगी उस पूजा में जाने की तो अपने साथ इन सारे मजदूरों को ले चलतें कम से कम ये हमारे साथ हमेशा ख़ड़े तो रहतें बेटा मैं भी तुम्हारे साथ साथ चलूगा और आपके पीछे पीछे हम सब चलेंगे अब ही खाना खालें सबका ध्यान रखना हाँ रखोंगा ना अब ही तो अब है अब है अब है फेशरमी की भी हद होती है अरे बहिया मा आप नमस्ते बाबा क्यासे आप तुमने तो कहा था कि तुमने इन लोगों को इनवाइट नहीं किया मैंने इनवाइट नहीं किया बेशरमों की तरफ मू ठा कर चले है अब देखो क्या करता हूँ जो भी करना मेरे जाने के बात करना ये क्या चाचाचाची आप कहा चल दी आज का दिन बहुत शुब है, इसलिए पार्टी मेरिज हौल का एडवांस देने के लिए तयार हुई है मिलते हैं भाई अरे रहने दुमाई तुलसी, तेरा घर तो एकदम चकाचक लग रहा है मैंने तो सूचा भी नहीं था कि तुमाँ पाऊगे और मैं किस मुख से तुम्हें आका नियोता देती मैंने तो फोन पे मना कर दिया था यहां आने के लिए अपनी बेहन से मिलने के लिए दावत की ज़रत थोड़ी होती है पगली कैसे है भाईसा, अब ठीक है ना अरे तुलसी, चाय पानी तो पूछो बेटा प्रकाश यहां बेठो देखो बेटा, ऐसा मत करो इस मंगल कारी में तुम लड़ाई जगडा करके महौल को मत बिकाड़ो चलो भाई, खाना खालो, अरे नहीं, वहां से निकलने से पहले खाके निकले थे, अगली बार आऊँगा तो तेरे हातों का खाना पेड़ भर के खाऊँगा बाबा, आप तो खाना खालीजे, कोई बात नहीं बेटा, फिर कभी खालेंगे, तुम अपना ख्याल रखना मेरे पाती की हरकतों को नजर अंदास कर दो वो भले हमें कितना भी ना पसंद कर लें, पर हम उनकी इज़द करना नहीं छोड़ सकते अरे, रो के विदा नहीं करते पगली, मुस्कुरा के करते, अच्छा, खोश रहना उस आपनी को कोई नहीं हरा सकता है, जो रिष्टों को मश्बूत करने के लिए कुछ भी कर सकता है अरवता, अरे मूट खराब है उसका, तु वापस चला जा, सॉरी भाई, मैं आ नहीं पाया, कोई बात नहीं भाई, दादा जी आप वहाँ तक क्यों गए, रह परवेश में जाने के लिए मना किया था, फिर वहाँ जाकर अपने बेज़दे क्यों करवागे आए, आपकी छ छोटी मोटी कमाई से घर नहीं चल सकता है, समझे, अगर हमारे साथ रहना है, तो हमारी बात माननी पड़ेगी, ने तो चाहिए यहां से, ताई जी, रोक ये ना दादा जी को, जाने दो ने, वैसे भी वो अरुन की फैमली से हमसे ज़्यादा प्यार करते हैं, बाबा, रो ये मेरा शेर बोला, चाचा जी, ऐसे हालात में मैं आपसे अपका मैरे जहौल खरीद रहा हूं, अच्छा नहीं लग रहा है, बदाई हो तुम्हार चलता हूं, ठीक हैस्ती, लो, इसे गिन लो और जमा कर तो, तुम्हारी शादी में खर्च करने में काम आएगा, वो सब भ मेरी बात ध्यान से सुनो, आपके जीजा ने आपकी बेहन को इतना मारा कि वो बेहोश हो गई, क्या बना, सच कह रहा हूं भाई, वो लोग उसे अभी हॉस्पिटल ले कर गए, कौन से हॉस्पिटल में, तुलसी नाम की मरी इस किस रूम में एडमिट है, देख की बताती हे, तुलसी तो यहाँ पर नहीं है, गल्पी हो गई भाई, वो लोग उसे जान की ऑस्पिटल ले गए हैं, हे, सच सच बता, मैं सच कह रहा हूं भाई, क्यों किया तुलसी के साथ, घूम किया है न, बधाई हो, तु मामा बनने वाला है, भाई, मैं तुमें फोन करने ही वा अब तुम्हारी भी जिम्मेदारी बढ़ गई है, अब तीसरी जिम्मेदारी आने वाली है, तुम एने चाचा से पूछा, वो कह रहे थे यह बच्चा बच्चा किसली है, भाई, तुम दोनों आपस में क्या बाते कर रहे हो, कुछ नहीं, सोच रहे थे कि लड़का होगा तो क्या नाम रखेंगे, लड़की होगी, तो क्या रखेंगे, तो अब तुम बताओ कि तुम शादी कप कर रहे हो, हाँ, हरे, उसको भी बहुत वक्त है, मामा जी, मुबारको आपको, मामी जी, आपको भी मुबारको, तुम जानते नियों, घर से कैसे चुप कर आई हूँ कॉंसर टाइम पर आई हो, लेटी तो आई हो, जब लड़की लेट आए तो नाराज नहीं होते, और हाँ, दूसरी बात, उसे इंतजार भी कभी नहीं करवाते, समझ गये ना, समझ रहा हूं, सब समझ रहा हूं, तुमें मेरा गुस्ता भी अच्छा लगना चाए है, ठीक ह और अगर तुम्हारी मा मुझसे खुश नहीं है, तो उन्हें समझाना पड़ेगा, ठीक है, और अगर मैं शॉपिंग के लिए जाऊंगी, तो मुझे पैसे देने होंगे, पैसे देने की नौबत था भाईगी, जब शॉपिंग पे जाने दूँगा, ठीक है, और लिप्स् करना कि तुम्हारे दोस्तों को मैं भाई कहकर बलाओं, ठीक है, और मैं तुम्हारे सारे दोस्तों के साथ अच्छे से ही रहोंगी, यह तो डबल ठीक है, क्या मतलब, अब क्या ये बात नहीं माननी थी, क्या तुम हर चीज के लिए तैयार हो जाओगे, तुम बस हुकुम करो मुझे, अब ये सब चोड़ो और अपने एक्जाम पर ध्यान दो, मुझे पूरे यकीन है, कि तुम सारे एक्जाम पास करोगी, और कलेक्टर बनोगी, उसके बाद भी अगर तुम्हे अपना करियर बनाने के लिए वक चाहिए होगा, तो मैं इंतजार करूँगा, चल तुझे लेके देता हूँ, अरे बुआ, हाँ, तुलसी, कैसे हो भाई, क्या हो गया, कुछ नी भाई, बस, ये चेहरा क्यों सुझा हुआ हुआ है, थोड़ी तबे ठीक नहीं है, ठीक हो जाओंगी, क्या हुआ दुलसी, कुछ नी हुआ, तो मुझ लटका के क्यों वैठी है, मैं तुम्हारी तरह खुश नहीं रह सकती न, मुझे हसना है, रोना है, और अगर कोई दुख भी हो, तो बिना कोई शिकायत किये सोजाना है, क्योंकि मैं एक और चुह हूँ, सिर्फ एक कटपुत कुछ नहीं देवी मानते हैं, मुझे चुपा रही है, तेरा चेहरा सूजावा क्यों है, कुछ ने, बस ऐसे ही, मैं अपने सारे दुखों को छुपा कर बस यहां किसी तरह रह रही हूँ, तुमने मुझे मना किया था लेकिन, मैंने तुम्हारी बात नहीं माले हूँ, माज तो बारा बज़े तक खुली रहती है, अमने सवचा यहीं से ले लेते हैं, अगर तुम लोग दो बारा यहां दिखाई दे तो मैं सिर्फ होड़ दूँगी, एक तो दारू बेशती है, उपर से इतनी अकड दिखा रही है, चल यहां से शिवा क्या चलते है, चलो, यह सब क अरण के पाऊ पड़ता हूँ, इसकी गलती नहीं है, यह मेरा है, इसे मुझे देज्था दो तूण से दे दोist हैon, मेरे भाई नहीं सorno को ले कर तुझे शर्म को ले कर तुझे षर्मनी आती, मेरे जन्म को को लेकर कोई बी उल्टी सीधी बाते मत कर ना सब जो लड़की को तेरी कलिप ये को नजर अंदास करता रहा इसका खलत लाथ अब तक दुकान नहीं खुली है अंदर कचिरा साफ हो रहा है यही वक्त मिला क्या जो आरत तुझे आलाद देने वाली है उसी पर हाथ उठाय तुने नामर्द अरे चुकर मैंने अपनी बहन को शांत रहने के लिए तुझे मैं इसलिए छोड़ रहा हूं कि तुम मेरी बैंड का सुहाग है कि अब अपना प्लान बता बदला कैसे लेना है मुझे लगता है बदला लेने पहले यह फुद ही मर जाएगा लीवर तो गया इसका यह कार है के जहाज है अच्छा यह है पार यह मारी तरफ क्यों आ रहा है आओ बाई आओ इसके जख्मों पे मलम लगाने आयो रखो ता श्रीफ एई यह सुबा सुबा क्यों लगा रहा है ऐसे ही बड़े बाई यह जिंदगी में पहली बाश रापी रहा है सोचो इसको कितना समार के मारा होगा उसने अबे तु अर्शा में नोटंकी मत किया कर एक इसपर क्यों चिला रहा है यह जो कुछ भी कह रहा है सची तो कह रहा है यह बहुत गुससा में हो निकल जाए यहां से यार अपना गुससा इस पर को उतार रहा है इसकी तो शकली गरिप हुझाए तेरी तो किस को को बोला बोला बे बैठ बेठ लाम से तु मेरी बात सुन यहां चोब बैटने के लिए नहीं आया हूँ तेरे साले की अच्छे से ठुकाई करेंगे तू चल मेरे साथ अच्छह तो यहां मेरी बेज़ितल करें राहे है आखरी बार के रहा हूं चला जाहा है कीають के साल्य ने मार मार के तेरी धोदी भाट दी है मर्द का बच्चा तो जाकर मार उसे से मज मुझ से कहते हैं ऑद jag चला जाओं एए मुझसे आकड़के बात करेगा तो तेरा बार बचेगा क्या अब मैं बोल रहा हूं यह मेरी जगा है मेरा बार है चल निकल यहां से निकल बोला ना तो बाई के कांच से खुल निकल रहा है यहां बाई क्या तुम ठीक हो यहां बाई तुमने भाई को बार दिया मेरे जान मुझकर ने मारा कलते से मारा भाई कि अच्छों से जाने में राना को मार दिया अरे पर तुम मुझे क्यों फोन कर रहा है मुझे भी मरवाएगा क्या पुलिस्ट्रिशन जा और खुद को सुरंडर कर रहे हैं जान मुझकर नहीं मारा क्या कहां हां तुम से जिन्दा नहीं पचना चाहिए इससे पहले कि वह पुलिस्ट्रेशन पहुंचे उसे खतम कर डाल के जान नाहीं को मारने वाले हैं तुम से पीछे पड़े हैं फिकर मत कर कुछ करता हूं बहुत जाए सबस्के आजाएगा फिए जरो डूड़ों से यहीं कही होगा हेलो जीजा जी जी जीजा जी हेलो 16 साथ कहो हुए हुए हाई वे के पास मख्ये के खेत में चुपाओ हुए ने पाप का घड़ा बर गया है मर जाओना यहाँ फिप़रो में आराओ। जल्दियो एए, खेस्ट निया जार खिपाया तुच्ट्च्छ तुच्टीअ पट्को अदू रखे पुर्फे से पीछें रहो वाँ कर दुच्छ जाने मन्ते ना ilo ने यह अपार्प हूँति! कि आप आप करके मामला सुलाट सकता है आर कड़ की ज़रूरत नहीं है हमें कोई बात नहीं करनी आज तो यह मरेगा है ने पुलिस टेशन ले जाऊंगा इनको इनके किये की सजा कानून देगा यह यहां से जिदा बचके नहीं जाएगा देखो मेरी बात सुनो है एंढाला उव सुनो है जए जडना मनदेश," मघगा बाति का ग्या, ग्या! है है एल… एल… को एल… एल… हाँ… एल… एप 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 पर आरे झाल बाई यह क्या हो रहा है भाई रख जाओ अरे सुनिये अरे इस तो क्या हो रहा है जाओ जल्दी चलिए चलिए यहां से चलिए वो भग रहा है पगड़ों से थोड़ा मुद्टो बच्का जाने दुद्धाओ इस पां उल्दी चलिए यहां जो तुम्रों आख जो को हां जाओ से बसकता है यह वो जो यहां जादा वागेला प्जको जादा कोमालत को मुद्धाओ पुल्दा आख जोड़ों अरlla नदा आख जो फिले ऐ में वरे यहां थोड़ों कि अरे सुनो मैं कसम खाता हूं मैं इसका दिम्मेदार नहीं हूं भाया चौलेंगा नहीं दोनों को भाया तुम के लिए नहीं जाओ के लिए रोने के आवाज उसके घर पर भी होगी चलो रहे चलो अची आफ चबनार जा नवर्ड़ा तेरा प्वता कहा है तो बुझटलोर उसके पाल निकाफ को बॉझदेल करने के सब्सक्रीच है अजए अई है फेलार निकाल से गुझटलोर। अब लोग को नूँ है तेरा भाई का बेटा का है तुम लोग हमें परेशान क्यूं कर रहे हो उसे जाकर पुछो पुछो अभी चिपकर तुमारा भाई राना हमारा भी दोस्ता अरून-वरून कोई नहीं है यहां मिलने पर जो करना करे नजा करसम लेता हूं मैं उसकी जान अपने भाई कि चीता चलाओंगा एक है अपने आत्मों को लेकर कि आसे कहां चुपाए तु भाई राना के लोग तुझे ढोंटे हुए घर आये थे उन लोग ने बाबू को धक्का भी दे दिया जरा अपना और अपने परिवार का ध्यान रखना भाई यह लोग बहुत ही खतरनाक लोग हैं तुम लोग ठीक तो हो ना कि ऑ गो पर आये हाँ कि अ कि अ कि एरो कि यह जरो है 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 थीक हो जाएगा जार पास लोग गाए और मुझे धक्का देजिया चाचु क्यों रहे हम जिन्दा है या मर गए यह देखने आये हो हुआ यहां से निकल भए यहां से पापा कर ले जो जी में आये कर ले तिरे बाप ने भी तेरे जैसी हरकत की थी और फिर मारा गया भाई यह जयेगा उसके पास बहुत नाच रहा है बत्तमीजी मत कर वर्ना छोड़ों का नहीं तुझे ताउजी, मैंने कब आपसे बत्त में सेगी, मैं तो हर काम आपसे ही पूछ के करता था क्या पूछ कर किया तुने, हमने जो कहा तुने उससे उल्टा ही किया बड़ों को ऐसे ही इज़त देते हो अच्छा, ये जो सामने खड़ी है न, जब से इस घर में आई है, पूरे घर का बेड़ा गर कर दिया इसने सब की जान पर बनाई है, मैंने उसी दिन कहा था, इसे अनात आश्रम में छोड़ दो, लेकिन दिरी बाने सुना गया अच्छा होगा तुम यहां से चले जाओ, पूरा गाम इस वक तुम्हारी जान का दुश्मन बना हुआ है, तुम चले जाओ तुम चले जाओ, रुक जाओ, जैसे क्या घूर रहा है मुझे, नामो निशान मिटा दूँगा मैं तेरा अब चुप कर तू, बहुत कर लिए तूने अपनी बकवास तो फिर, चाहे कोई पूजा हो, कोई त्योहार हो, या कोई शादी हो, हर फंक्शन में सबसे आगे रहता है, मुझे से मुकाबला करेगा तुर रमखा समस्ता है खुद को, छोड़ूँगा नहीं तुझे अरजा, तु मेरा बेटा कहलाने के लाइक नहीं है मैं आपका मुकाबला कैसे कर सकता हूं ताउजी, आप बड़े हैं और मैं छोटा मैं इस दुनिया के बारे में उतना कभी नहीं जान सकता जितना आप जानते हैं मैं क्या मुकाबला करूँगा, अपने बाप के मरने पर उसकी चिता को आग तक नहीं दे पाया इसलिए आप लोगों के अंदर हमेशा अपने पिताजी को ढूंटा रहा, आप सबसे बाप का प्यार चाहता रहा कि कोई तो उनकी कमी पूरी कर दे, पर बाप का प्यार देना तो दूर, फ्यार से कभी मेरे सर पे हाथ भी नहीं फिराया, बल्कि मेरे घर आना बंद कर दिया मैंने इंसे पैसों की मदद मांगी तो किसी होर का नाम लगा कि मुझे सूध वसूलते रहे मैंने फिर भी उस बात का बुरा नहीं माना पर आज मुझे एसास हो गया कि आप सबने हमें कभी रिष्टेदार माना ही नहीं हमें आना अज समझा परायों की थरह बरताव किया मुझे मेरे मामा बहुत पसंद है बहुत प्यार करता हूं से लेकिन जब अपनी बेहन के लिए इनके बेटों का हाथ मांगा तो इन्होंने हमसे मिलना जुलना बंद कर दिया आपने भी तो यहीं किया हमने आपको बताए बिना कभी भी कुछ नहीं किया लेकिन आपने हमारे पीट पीच हमारा बहुत नुकसान किया यहां तक कि तुलसी की सगाई भी आपने तुड़वाई रिष्टेदारी नहीं तो इंसानियत के खातिर वो शादी हो जाने देते ना तो हम लोग इस तरह धर-धर भटक नहीं रहे होते हैं आप हमारा दर्द कभी समझ ही नहीं सकते क्योंकि आपने अपना बाप नहीं खोया है इतना चोटा सा था जब मेरा बाप मेरा मुझे चोड़के चला गया चोटी सी उबर में मैंने सब कुछ को दिया लेकिन मैंने कसम खाई मैं इनका ख्याल रखूंगा और आप लोग मुझे वही करने से रोक रहे हैं बात सिर्फ दुलसी के नहीं है किसी पर भी ऐसी मुसीबत आती ना तो मैं कभी पीछे नहीं हटता रिष्टेदारों का काम क्या सिर्फ दावते लूटना ही है मेरे दादा के सिवा किसी ने किसी ने हमें अपना नहीं समझा हम उस मा की अउलाद हैं जिसने खुद को पीछे डाल के अपनी जिन्देगी का एक एक पल हम पर निचावर कर दिया इसलिए हमारा फर्ज बनता है कि हम उसकी इच्छाओं का खयाल रखें हम यह नहीं चाहते कि आप हम पर तरस खाएं पर हमारी तकलीफों को भी मत बढ़ाईए गयर क्या कम थे जो अपनों का भी धर्द सहने लगें बस इतना सकर्दी जी हम पर बहुत बड़ा आहसान होगा आप से मुकाबला करके मुझको आखर क्या मिल जाएगा आप जैसा चाहते हैं जो चाहते हैं कर यह ताओ जी हम खुशी खुशी आपके पीछे चलते रहेंगे आप जितरा चाहें बेज़ेती करें धुदकारें पर हम अपने इस परिवार से दूर नहीं जा सकते क्योंकि हम मेरे मुझे से कुछ गलत निकला हो तो मैं आप सबसे माफी मांगता हूँ बेटा तू भी मुझे माफ कर दे मैं जा रहा हूँ इस मुश्किल से निपटने आप लोगों वे एक आंज भी नहीं आने दूँगा आप मैंसे कोई कुछ मत करिये जो करना है मैं ही करूँगा रो मत बेटा मैंने तुम्हें हमेशा हसते हुए देखा है आज तुम्हें रोता देख दिल डुख रहा है मेरा इनकी बातों को दिल पर मत ले बेटा है चाचू मैं भी आपके साथ चलूँगा तुने इतना कहा वही मेरे लिए बहुत है माबाप का ख्याल रखना हुं है बह्या वह भाई को मारने वाला शातान उमारे मंदिर के बास आगरा खड़ा है से क्याल ठावल लेकर छोड़ेंगे है पुझे अमारे भाई को बारने वाले को मचा रहे हैं तुम लोगों ने माने जा रहे बात भी नहीं सुन रहे हो मेरे जीज़ा जी का गुना माफ करने लाइक नहीं है पर मैंने उसे इसलिए बचाय ता कि और खुन खराबा ना हो ना इनसाफी करना मेरा मकसद नहीं है और मैं अपनों को खोने का घम भी जानता हूँ जो हुआ उसे तो बदल नहीं सकते फिर भी आप जो कहेंगे हमें मंजूर होगा अभी भी उसका आदर करते हैं तू तेरे बेहनोई को बाहर लेकर आओ मैं उसे इसी जगा पर काट डालूँगा उसे मारने के बाद ही मुझे और मेरी बेहन को शाती मिलेगी जान के बतले जान लेना कहा काइन साफ है बताओ मुझे मेरी बेटी पेट से है क्या आप चाहते है कि इसकी तरह मेरी बेटी भी बिद्वा ओड़ा मेरा भाइ मर गया और कोई मरे ना मरे मुझे क्या पढ़िये उसे आपके हवाले करने के ऐलावा और कुछ भी मांग लिजे कुछ भी से तेरा मतलब? ओहो, पैसे के बारे मैं बात कर रहा है? तू मुझे खरीदना चाहता है? मुझे बस वही चाहिए. जब तक वो नहीं आता, कोई यहां से हीलेगा नहीं. सुन्बे, तेरे गाउं से कोई भी इस गाउं में नहीं आएगा. यहीं पर तू बैठा रहेगा मरते दम तक. मैं आपके सामने घुटने के बल हाद बांद के बैठा हूं, इसका मतलब यह मत समझे कि मैं डर गया हूं. मैं आप लोगों का दर्द समझता हूं और इसलिए उसे बाटने आया हूं. लेकिन फेर भी अगर कोई शान्ती से बात नहीं करना चाहता, तो मैं बता दू मुझ से पंगा लेने वाला कम से कम छे महीने तक बिस्तर से उठता नहीं है. पहले मरने वाले के घरवालों ने मारा था, इसलिए चुप बैठा था. किसी और के लिए चुप नहीं बैठूँगा. पर मैं लड़ने नहीं आया हूं. एक भाई का दिल समझ सकता है कि उसकी बेहन किस तकलीफ से गुजर रही है, पर मैं ये भी जानता हूं कि इनके सामने इसका खम छोटा है. मैं अपनी माँ को इस हालत में देख चुका हूं. वो महसूस कर चुका हूं जो ये बच्चा कर रहा है. एक विद्वा औरत के लिए अके लिए बच्चे को पालना कितना मुश्किल है. ये मुझ से बेतर और कोई नहीं जानता. जब भी मेरी माँ को मुझ पर बहुत प्यार आता. मुझे अलग अलग भगवान के नाम से बुलाती. पर मेरे लिए तो असली भगवान मेरी माँ ही है. जो हमें च्छाव देने के लिए धूप की तपेश परताश करती रही. एतनी हिम्मत वाली औरत आप सब के सामने को का पहाड तूटा है. वो भी इस दर्द से गुज़र चुकी है. तुम देख क्या रहे हो? मारे इसको! अब बस करो! कभी प्यार के नाम पे, कभी जात के नाम पे, कभी बदले के नाम पे ये कतले आम कब तक चलेगा? चल मौड जा. तो भी और तुलसी. मैं जानता हूं क कि ये वक्त साही नहीं है. फिर भी मैं तुमसे पूछना चाहता हूं. मैं तुम्हें अपना के इस बच्चे को अपना नाम देना चाहूंगा. भाई? कोई जोर जबर्दस्ती नहीं है. आराम से सोच के चवाब दे सकती हो. महर्मानी आपकी. आपका दिल बहुत बड़ा है किसी और की गलती के लिए हम आपको सजा क्यूं दे? मेरे पती की मौत इसी के पती के हाथों लिखी थी. सब किस्मत का खेल है. और इसकी वज़े से दुश्मनी बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है. मेरे पती और मैंने खुद तुमारे बहन को खुश रहने का अशिरवात दिय था. तो अब मैं उसकी जिन्दगी कैसे बरबाद करूँ? मैं गाउवालों से कहना चाहूंगी कि आप लोगों को पूरी इज़त के साथ यहां से जाने दिया जाए. ताकि मेरे पती की आत्मा को शांती मिले. वे भी पाजी उच्छाइए फाजी उच्छाइए थोजी उच्छाइए उच्छाइए पुच्छाइए आपने आपको कभी भी अकेला मत समझना पेटा मैं हमेशा तुम्हारा ख्याल रखोंगा जब भी तुम्हारा दिल करें मेरे पास आ जाये करना ठीक है अपने खर जाओ बिटा आज तुम्हारे पिताजी को तुम पर बहुत नाज होगा मैं तुम्हारा यहसान कभी नहीं भूलूगी चाचा जी चंद्रिका की गूदभराई करनी है अब मेरा मत तुल्सी की गूदभराई करनी है जी चाजी पेरोल पे भाहर आ रहे हैं काफी दिनों बाद खुशी आई हैं तो सोच रहा था कि थोड़ा सा बड़ा फंक्शन करनू शुक्रिया तो चाचा जी वो जो आदमी उससे थोड़े पैसे करजा दिलवा देंगे आदमी उसे क्यूँ मैं हूँ ना मैं आज वक्त पर भर दिया करूँगा बसकर नमस्ते हमारे परिवार की बात है बेटा कलेक्टर कब बलोगी बहुत जल चंद्रिका अपनी इस रुकावट के लिए खेदे वाली खासी का कुछ इलाज तो कराई है तावाट जी ससुर जी मा वोज तो देखो जेवी नहीं है क्यों रुला रहें वेरे बच्चे का पाती रापा अच्छा लेगा मा कर भला तो हो भला